चलेगा, स्वागत है आप सभी का एक और फ्रेश मॉर्निंग में। आज हम एक और टॉपिक को तैयार करने वाले हैं जो MPPSC ने जो सिलेबस चेंज किया था 2024 में। एक और टॉपिक आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा, जेनेटिक डिसीज, और उसके अलावा यहां पर sickle cell anemia. तो आज हम चर्चा करने वाले हैं इस टॉपिक के ऊपर, जेनेटिक डिसीज और sickle cell anemia के ऊपर होने वाली है आज सभी के साथ क्या बातें होने वाली हैं। तो जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं बाकी सभी लोगों को आप सूचना दे दीजिएगा कि क्लास यहाँ पे शुरू हो चुकी है और जो चेंजेस हमें देखने को मिले थे 2024 में उनके ऊपर होने वाला है आज डिस्कशन। जिसने पुराना वीडियो ना देखा हो तो एक पुराना वीडियो भी आप जाके एक बार आप देख लीजिएगा, जहां पर मैंने कुपोषण के ऊपर एक एक बात यहां पर बताई है, डिटेल में चर्चा की गई है कुपोषण के बारे में। आज जो बातें होने वाली है जेनेटिक डिसीज के ऊपर चर्चा होगी, प्लस यहां पे हम बात करेंगे sickle cell anemia के ऊपर भी बात करने वाला हूं। चलेगा, तो सबों का बहुत बहुत स्वागत है भाई। रूबी, अर्पित, स्वाति, अंबिका, श्रद्धा, संध्या, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मुकुल, दुर्गा, आकांक्षा, सभी का स्वागत है भाई। ठीक है, चलेगा, तो बढ़ाते कहानी को हम यहां से आगे की तरफ हम लेकर चलते हैं। तो हम आज बात करने वाले हैं, हमारा टॉपिक आपने देख ही लिया, जेनेटिक डिसीज और sickle cell anemia. हालांकि ये छोटे छोटे टॉपिक यहां पर नहीं है, ये दो टॉपिक है, काफी बड़े टॉपिक हैं ये दो। एक आपको दिखाई दे रहा होगा कौन सा, जेनेटिक डिसीज आनुवांशिक रोग, और दूसरा sickle cell anemia. आज जो मैं कवर कराऊंगा, क्योंकि काफी लंबी क्लास हो जाएगी अदरवाइज, ये वाला पोर्शन है जो sickle cell anemia वाला पोर्शन है, मतलब जो एनीमिया वाला जो पोर्शन जो है उसको पहले मैं कवर करा दूंगा, फिर एक और संडे में आपका लूंगा यहां पर, जहां पर मैं जेनेटिक डिसीज को यहां पर कवर कराऊंगा। काफी वास्ट है ये भी जेनेटिक डिसीज, आनुवांशिक रोग है ना। चलेगा, तो बढ़ते हैं आगे की तरफ। चलो हाँ जी, तो अब देखो आज का जो मुद्दा जो रहेगा, आज हम चर्चा जो करने वाले हैं, सबसे पहले हम आज बात करेंगे एनीमिया के ऊपर, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। इसके हम टाइप्स भी हम देख लेंगे, इसके हम देख लेंगे क्या प्रकार प्रकार भी हम यहां पर देख लेंगे। कुछ पॉलिसी चलाई गई हैं, इनको भी हम आज यहां पर कर लेंगे कंप्लीट। प्लस हम बात कर लेंगे इसी में हीमोग्लोबिन की चर्चा कर लेंगे और टाइप्स ऑफ हीमोग्लोबिन, टाइप्स और फंक्शन।
इन सभी मुद्दों के ऊपर आज हम करने वाले हैं यहाँ पे चर्चा, ठीक है। तो अदरवाइज टॉपिक काफी बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने क्या काम किया है, तो हम पहले चर्चा कर लेते हैं। आज का जो मुद्दा जो रहेगा, आज के मुद्दे में हम बात करने वाले हैं किसके ऊपर, मेन एनीमिया के ऊपर हम बात करने वाले हैं। इसके हम प्रकार के ऊपर चर्चा करेंगे, इससे जुड़ी हम पॉलिसी वगैरह भी हम यहाँ पर आज देख लेंगे, है ना। तो आज का मुद्दा रहेगा एनीमिया, और जो अगला संडे जो रहेगा, आने वाला संडे जो रहेगा, उस संडे में मैं जेनेटिक डिसीज आपको पूरा कंप्लीट यहां पर करा दूंगा, क्योंकि लिखा भले एक लाइन में है, ये काफी बड़े बड़े टॉपिक हैं दो, है ना। चलो बात करते हैं, अब एनीमिया के ऊपर चर्चा करते हैं। चलो तो यदि हम बात करते हैं एनीमिया, नाम सुनते से ही लोग, अधिकतर लोग जो कॉमन पर्सन, कॉमन मैन है, वो क्या बोलता है, कॉमन मैन वो बोलता है सर खून की कमी होगी तो उसे कहा जाता है एनीमिया कहा जाता है। तो लोग बोल देते सर खून की कमी का होना एनीमिया कहलाता है। ना, खून की कमी का होना एनीमिया नहीं कहलाता। खून की कमी को बोलते हैं हाइपोवोलेमिया कहा जाता है। मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था। तो सर ये एनीमिया क्या कहलाता है, हम बोलते हैं deficiency of haemoglobin in the blood level. रक्त के स्तर पर किसकी मात्रा कम हो जाना, रक्त के स्तर पर हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाना, इसे कहा जाता है क्या, एनीमिया कहा जाता है। तो हम इसे ऐसा बोलते हैं कि डेफिशिएंसी ऑफ हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाना कहां पर, ब्लड में, इसे कहा जाता है क्या, इसे हम यहां पर बोलते हैं एनीमिया। अब सर यदि हीमोग्लोबिन ब्लड में कम हो जाएगा तो क्या-क्या दिक्कत आपको यहां पर देखने को मिलेगी, तो हम पहले फंक्शन पढ़ लें इसके हीमोग्लोबिन के, और फिर हम एनीमिया के ऊपर उतरते हैं, तब हमें एनीमिया सही तरीके से समझ में आएगा, है ना। इसके छह प्रकार हैं, कुछ स्पेशल प्रकार ही मैं आपको बताऊंगा एनीमिया के, वही मैं यहां पर बता रहा है। देखो एनीमिया क्या, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना, deficiency of haemoglobin in the blood level is called anaemia. चलो सर हीमोग्लोबिन का काम क्या होगा बॉडी के अंदर, पहले उसके हम फंक्शन को हम समझ लें, फिर हम एनीमिया के, ये देखो मैं आपको बताता हूं, फिर हम एनीमिया के टाइप देख लेंगे, कौन कौन से प्रकार होते हैं एनीमिया के। देखो आप, आपको कुछ दिखाई दे रहे होंगे। पहला कहलाता है nutritional anaemia, haemolytic anaemia, thalassaemia, sickle cell anaemia, aplastic anaemia और पर्नीसियस एनीमिया। तो हमारे जो सिलेबस में है, जो मेन जो है, एक है sickle cell anemia, मेन अलग से ही चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उसके पहले हम एनीमिया का जो रीजन जो था, हीमोग्लोबिन जो कम हो रहा था, तो हीमोग्लोबिन का पहले हम फंक्शन समझ लेते हैं, उसका हम टाइप हम समझ लेते हैं, और फिर हम उतरते हैं किसके ऊपर, एनीमिया के ऊपर हम बात करते हैं। ठीक है, चलेगा।
हाँ जी, तो पहले फंक्शन देख लें और हम इसके टाइप हम यहां पर देख लें, फिर हम उतरते हैं किसके ऊपर, फिर हम उतरेंगे एनीमिया के ऊपर उतरेंगे। चलो सर, हीमोग्लोबिन का फंक्शन क्या होता है ध्यान से आप देखिएगा। बात करते हैं किसके ऊपर चर्चा हो रही है, हीमोग्लोबिन की। तो हीमोग्लोबिन क्या करता है, the main function of haemoglobin is transportation of O2 और CO2, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करने का काम। ये काम किसका होता है, ये काम होता है हीमोग्लोबिन का। ध्यान से मेरी बात सुनना, देखो हीमोग्लोबिन जब कभी भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो कंपाउंड बनाता है कौन सा, HbO2, ये कहलाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। जब कभी भी हीमोग्लोबिन बाइंड होता है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो बनता है कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन। ये देखो आप, तो जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना है ये कहां तक जाएगा, ये जाएगा भाई साहब टिश्यू लेवल तक या सेल तक यहां पर पहुंचेगा। तो ये ऑक्सीजन को यहां पर छोड़ेगा और यहां पर हुई ही मेटाबॉलिक एक्टिविटी हुई है, उपापचयी क्रियाएं यहां पर हुई हैं। सर यहां पर क्या बना होगा, यहां पर CO2 बनी होगी। तो CO2 को क्या करेगा, ये बाइंड करेगा हीमोग्लोबिन। ये उसने बाइंड किया और कहां तक लाएगा, लंग्स तक लेकर आएगा, जहां से हम CO2 को क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे। तो हमें मेन फंक्शन तो समझ में आ रहा कि सर ये क्या काम कर रहा है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कर रहा है। अब जाहिर सी बात है यदि हीमोग्लोबिन कम होगा तो हम इसे एनीमिक बोलेंगे या एनीमिया हम इसे यहां पर बोलेंगे। हीमोग्लोबिन की मात्रा क्या हो रही है, कम। अब जब हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो रही है तो इसका मतलब ये हो गया टिश्यू लेवल पर O2 और CO2 का जो ट्रांसपोर्टेशन जो होगा इसमें दिक्कत आपको आना शुरू हो जाएगी। बस इसे ही कहा जाता है एनीमिया। इसके बीच में एक, एक बात और देखो, यहां पर एक बार क्वेश्चन भी पूछा गया है कि सर ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन ये कैसे कंपाउंड होते हैं, स्टेबल होते हैं कि अनस्टेबल होते हैं? जरा मुझे कमेंट करके बताओ। ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन ये जो यौगिक बने हुए हैं, ये जो कंपाउंड बने हुए हैं, ये कैसे होते हैं, स्थायी यौगिक होते हैं कि अस्थायी यौगिक होते हैं? जल्दी से मुझे कमेंट करके आप बताओ कि ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन ये कैसे कंपाउंड यहां पे हैं, स्थायी हैं कि अस्थायी हैं? जल्दी से कमेंट करके मुझे आप बताओ भाई। कुछ लोग जो पढ़ चुके हैं भाई वो तो जरूर आंसर दीजिएगा, आंसर तो सभी दीजिएगा, सही गलत कोई दिक्कत नहीं है। अनुराग का एक आंसर बना हुआ है स्टेबल, एक अर्पित का आंसर बना है, एक पंकज का बना हुआ है। जल्दी से आंसर दीजिएगा। जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन बने ये स्टेबल होंगे कि अनस्टेबल होंगे, स्थायी होंगे कि अस्थायी होंगे? जल्दी से आंसर करिएगा सभी।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, स्थायी आंसर कर रहे हैं। तो इन सभी आंसर में से स्वाति विवेक का जो आंसर है वही आंसर केवल और केवल सही है। बाकी जितने लोग बोल रहे हैं ना स्थायी है स्थायी है, तो धूप ठीक ठाक निकली होगी, है ना, तो धूप में जाके मुर्गा बन जाना, है ना, अपनी क्लास ऐसे ही होती है। धूप ठीक ठाक निकली है तो धूप में जाके मुर्गा बन जाना आप लोग। जो लोग बोल रहे हैं ना स्थायी होते हैं, देखो यहाँ पे एक का ही आंसर सही मिला मुझे, एक स्वाति का और एक कमला का। कमला ने मगर अपना आंसर गलत कर दिया, फिर काट दिया उसने। स्वाति विवेक का ही आंसर यहां पर सही था, जिसने सबसे पहले आंसर दिया है। उसके बाद तो सभी लोगों ने गलत आंसर दी है। तो धूप अब ठीक ठाक निकलने लगी है, तो धूप में जाके मुर्गा बन जाओ और बोलना सर ने बोला है। ऑक्सी, जो अब ध्यान से सुनना, जो लोग स्थायी यहां पर बोल रहे थे, ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन, जो आपने बोला, कुछ लोग बोले स्थायी होता है। स्थायी का मतलब आप समझ रहे हो क्या? स्थायी का मतलब है कि जो बॉन्ड बनेगा ये छोड़ेगा नहीं। मान लो ये हीमोग्लोबिन हो गया, ये ऑक्सीजन हो गई, अब ये स्थायी का मतलब ये, अब ये इसको छोड़ेगा बिल्कुल भी यहां से नहीं छोड़ेगा। सर ये इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा, जी हां, ये इसको बिल्कुल भी यहां से नहीं छोड़ेगा। यही तब तो स्थायी है, तब तो यहां पर स्थायी है। मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या? क्या बोला मैंने? अब आप जिन लोगों ने बोला स्थायी, ध्यान से मेरी बात सुनना। अब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ जोड़ के कोशिकाओं तक आई, मगर हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ ही नहीं रहा है, ये तो छोड़ ही नहीं रहा है। लोग जो लोग स्थायी बोल रहे हैं, भाई साहब ये जो कंपाउंड बनते हैं ये कैसे बनते हैं? अनस्टेबल। ये बनते हैं कैसे? अस्थायी यौगिक बनते हैं। वनडे एग्जाम ने क्वेश्चन यहां पर कर लिया है, वनडे एग्जाम ने यहां पर क्वेश्चन कर लिया है। बात मेरी समझ में आ रही है? अब ये तभी तो छोड़, स्थायी का मतलब ये हो गया कि आपने बोला एक ट्रक है, आपने बोला एक ट्रक है, मैंने बोला भाई साहब ट्रक के ऊपर से माल कोई नहीं उतारेगा, तो हीमोग्लोबिन हो गया ट्रक, ऑक्सीजन हो गया उसके ऊपर माल रखा हुआ, ये गुड्स हो गया। अब माल रखा हुआ, मैंने बोला कोई ट्रक के ऊपर से माल नहीं उतारेगा, क्या वो ट्रक काम का बचा आपके? सर वो ट्रक तो हमारे कोई भी काम का नहीं बचा है, क्योंकि उसके ऊपर तो माल रखा हुआ था। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? तो ये कंपाउंड कैसे बनते हैं? ये बनते हैं अनस्टेबल कंपाउंड बनते हैं, अस्थायी यौगिक बनते हैं। एक गैस का नाम मेरे ख्याल से आप लोगों ने सुना होगा, है ना, इसे कहा जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सीओ। जब कंपाउंड बनता है, देखो ये HbCO दिखाई दे रहा है आपको, HbCO। जब कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ यहां पे रिएक्शन यहां पे करती है, है ना, जब कार्बन मोनोऑक्साइड रिएक्शन करती तो ये बनाती है कंपाउंड। ये जो यौगिक जो आपको दिखाई दे रहा है ये कैसा यौगिक है? जैसे स्टेबल कंपाउंड।
ये कैसा स्थायी यौगिक है, इसका मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड, इसको बोलते कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन आप बोलते हो। कार्बन मोनोऑक्साइड की एफिनिटी टुवर्ड्स हीमोग्लोबिन बहुत ज्यादा होती है as compare to oxygen, oxygen और CO2। Carbon dioxide की जो जो चिपकने की क्षमता किसके साथ, हीमोग्लोबिन के साथ काफी ज्यादा होती है, ये इसको हीमोग्लोबिन को छोड़ेगी नहीं, तो उसको बोलते हैं कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन होता है, ये भी एग्जाम में पूछा है, ये कैसा कंपाउंड होता है, स्टेबल कंपाउंड होता है। ये ये कैसा होता है, स्थायी यौगिक होता है। इसलिए सर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस कहां से निकलती है, ये निकलती है हाफ बर्न सब्सटेंसेस से, अध जले या अधूरे जले हुए पदार्थों से निकलती है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है। वो जब शरीर में पहुंचती है तो हीमोग्लोबिन को ये जाम कर देती है, हीमोग्लोबिन को बाइंड कर लेती है। तो सीधी सी बात है, O2 और CO2 का परिवहन ही यहां पर नहीं हो पाता है। आ रही मेरी बात समझ में? तो ये बनता है कैसा स्थायी यौगिक बनता है। और कार्बन मोनोऑक्साइड को एक नाम और दिया है, देखो ध्यान से सुनना, यह कार्बन मोनोऑक्साइड, इसे हिंदी वाले बोलते दम घोटू गैस, इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रैंगुलेटिंग गैस, हिंदी वाले इसको बोलते हैं दम घोटू, दम घुटना, क्योंकि भाई हीमोग्लोबिन अब छूट ही नहीं रहा है यहां से, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने फंक्शन देखा। एक और होता है सल्फर के साथ भी स्थायी कंपाउंड बनाती है, सल्फा हीमोग्लोबिन बनता है। मैं एक और अब इतनी बात यहां तक आई है तो थोड़ी एक चर्चा और कर देता हूं। जब कभी हीमोग्लोबिन रिएक्शन करता है किसके साथ, सल्फर के साथ, तो बनाता है सल्फा हीमोग्लोबिन। ये ये भी कैसा कंपाउंड होता है, ये भी होता है स्टेबल, ये भी क्या होता है, स्थायी यौगिक की कैटेगरी में यहां पर ये आता है। तो हमने ये सीखा the main function of haemoglobin is transportation of O2 and CO2। ठीक है सर, इतनी बात हमने सीख ली। और कुछ जानकारी देंगे क्या हीमोग्लोबिन के बारे में? भर भर के जानकारी मैं आपको हीमोग्लोबिन के बारे में आज देने वाला हूं, क्योंकि पहले ही हीमोग्लोबिन पढ़ेंगे तब तो एनीमिया समझ में आएगा, अदरवाइज एनीमिया एकदम से समझ में यहां पर नहीं आएगा। हाँ जी ठीक है, हाँ सभी का स्वागत है भाई, है ना। और बाकी लोगों को बिल्कुल बता दीजिएगा क्लास स्टार्ट हो चुकी है। चलो सर, हम बात कर रहे हैं अब हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन के टाइप्स हम यहां पर देख रहे हैं, है ना। चलो बात करते हैं टाइप्स ऑफ हीमोग्लोबिन। सर इसके भी टाइप होते हैं क्या? हम तो एक ही बात सुनते आ रहे थे हीमोग्लोबिन बस, नहीं भाई साहब, इसके भी होते हैं, प्रकार होते हैं, इसके भी टाइप होते हैं। सर बताइएगा, चलो देखते हैं। पहला हम बात करते हैं मायोग्लोबिन। देखो आप हिंदी में भी लिखा हुआ है और इंग्लिश में भी आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखो मायोग्लोबिन दिखाई दिया।
दूसरा कहलाता है एच बी एफ कहलाता है, एरो लगा हुआ है मगर इसको ऐसा लिखा जाता है, देखो H B dash F. Sir इसका मतलब क्या होता है? एफ का मतलब होता है फीटस। सर हम तो हिंदी मीडियम वाले हैं, हमें हिंदी में बताओ फीटस का मतलब क्या होता है? फीटस का मतलब होता है भ्रूण। अरे सर ये कैसा शब्द हो गया भ्रूण? सर और अच्छे से बताओ, भ्रूण का मतलब होता है जब बच्चा गर्भाशय के अंदर होता है, यूट्रस के अंदर होता है, उसको हमने बोल दिया क्या फीटस, उसको हमने यहां पर शब्द दिया है। तो हीमोग्लोबिन का जो हम टाइप हम यहां पर देखते हैं, हीमोग्लोबिन तीन प्रकार का होता है। पहला होता है मायोग्लोबिन, दूसरा होता है एच बी एफ, दूसरा हो तीसरा होता है एच बी ए। सर ए का मतलब क्या? ए का मतलब होता है अडल्ट, वयस्क का हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन के हमने <clears throat> सॉरी हीमोग्लोबिन के हमने तीन प्रकार देखे, मायोग्लोबिन, एच बी एफ देखा, एच बी ए देखा। इसके ऊपर जो आपकी पीबी एग्जामिनेशन है यहां से क्वेश्चन बन चुका है। सर कैसा क्वेश्चन बना हुआ है? उसने पूछा था क्या कि मांसपेशियों में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन को कहा जाता है। चार पांच ऑप्शन दिए थे, तो उसमें सही ऑप्शन क्या है? मायोग्लोबिन। जो मसल्स में या मांसपेशियों में जो हीमोग्लोबिन पाया जाता है इसे बोला जाता है क्या? इसे कहा जाता है मायोग्लोबिन। सो देखो पहला प्रकार है मायो <clears throat> मायोग्लोबिन। सर ये कहां मिलेगा? ये पाया जाएगा मांसपेशियों में। तो दिखाई दे रही होंगी आपको, ये है मांसपेशियां। तो मांसपेशियों में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन को नाम दिया है मायोग्लोबिन। सर फीटस यानी कि भ्रूण, बच्चे में जो पाया जाएगा, बच्चा मतलब फीटस गर्भाशय में जो है, इसे बोलता है एच बी एफ कहा जाता है। एच बी ए, ए का मतलब अडल्ट में, वयस्क में जो हम में पाया जाता है, ये क्या कहलाता है? एच बी ए कहलाता है। आई बात समझ में? सर और क्वेश्चन यहां से कैसे बन सकते हैं? और क्वेश्चन यहां पर ये बन सकता है, देखो नीचे मैंने बना के क्वेश्चन को लिखा हुआ है। सर नीचे लिखा हुआ है ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी, ऑक्सीजन को होल्ड करने की क्षमता या ऑक्सीजन को पकड़ने की क्षमता सर किसकी सबसे ज्यादा होती है? तो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिलेगी किसकी? मायोग्लोबिन की। तो मसल्स वाले हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन को होल्ड करने की क्षमता ज्यादा आपको देखने को मिलेगी। सर दूसरे नंबर पे कौन आता है? सो दूसरे नंबर पे आता है अपना एच बी एफ आता है, फीटस। और सबसे कम क्षमता यदि तीनों को हम कंपेयर करें तो सबसे कम देखने को मिलेगी किसमें? एच बी ए में देखने को मिलेगी। तो हमने ये सीखा ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी हमने बोली क्या? मायोग्लोबिन, ये रहा मायोग्लोबिन। फिर हमने बोला एच बी एफ बोला, और फिर हमने बोल दिया एच बी ए। तो ये हो गई क्या? ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी आपको यहां पर ये दिखाई दे रही है। ऑक्सीजन को होल्ड करने की क्षमता आपको यहां पर देखने को ये मिल रही है। इतनी बात हुई क्लियर। फिर हम आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। पहले हीमो हीमोग्लोबिन को समझना पड़ेगा।
हीमोग्लोबिन को हम पहले <clears throat> समझेंगे पूरी बातें, उसके बाद एक एक करके चर्चा होगी, है ना। यहां तक बात क्लियर हुई है, यहां तक कोई डाउट है, कोई समस्या है तो पहले मुझे आप बताओ, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। यहां तक बात क्लियर है, आगे बढ़ूं उसके मैं, आगे बढ़ूं मैं, आगे बढ़ूं मैं। यहां तक किसी को कोई डाउट समस्या हो तो पूछो पहले, नहीं तो मैं आगे बढ़ता हूं। हमने हीमोग्लोबिन का फंक्शन देख लिया, हमने उसका टाइप हमने देख लिया, बहुत बढ़िया, चलो ठीक है। चलो अब यहां पे हम बात करते हैं थोड़ा सा, यहां पे हम थोड़ा सा हीमोग्लोबिन की मात्रा को हम यहां पर देखने वाले हैं, ठीक है। हीमोग्लोबिन की हम मात्रा यहां पर चर्चा यहां पर करने वाले हैं कि कितनी कितनी मात्रा हीमोग्लोबिन की पाई यहां पर जाती है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन की जो मात्रा है, हीमोग्लोबिन का जो कंटेंट है बॉडी के अंदर कितना हमें देखने को मिलेगा, अब इसके ऊपर हम चर्चा यहां पर करने वाले हैं, है ना। चलेगा, ठीक है। चलो हम बात करते हैं हीमोग्लोबिन की, हम यहां पे बात करते हैं। देखो अब हमने पहले हम कंपेयर कर लें, मेल को फीमेल को कंपेयर कर लें। एक ग्राम पर डेसीलीटर है, चलो ठीक है, इसकी यूनिट होती है क्या, ग्राम पर डेसीलीटर, ठीक है, ग्राम पर डेसीलीटर इसकी क्या होती है, इकाई होती है। चलो यहां पर देखो, पहले हम बात कर लेते हैं, पहले हीमोग्लोबिन की क्वांटिटी के ऊपर बात कर लेते हैं। सर ये हमें डेटा याद करना है, आपको डेटा बिल्कुल भी आपको याद नहीं करना है, है ना। कुछ खास बातें मैं आपको सीधे एक फॉर्मूला आपको यहां पर बताऊंगा, पहले मैं कुछ आपको समझा दूं। हमने बोला सर फीमेल में कितना मिलेगा हीमोग्लोबिन, तो आपने बोला सर 12 से लेकर 14 मिलेगा हीमोग्लोबिन में। सर क्या ये डेटा हमें याद करना है? आपको डेटा याद नहीं करना है, इस डेटा का अपन विश्लेषण करेंगे, इस डेटा का हम एनालिसिस करेंगे और कुछ यहां से चीज हम निकालेंगे, हम कंसेप्ट हम यहां से निकालने वाले। तो गौर से देखना सर, मेल में कितना होता है हीमोग्लोबिन, तो मेल में होता है 14 से 16 ग्राम, ठीक है सर, पर डेसीलीटर। फिर आपने बोला कि sir people of hilly region, पहाड़ी इलाकों के लोगों में क्या होता है, 18 से 20। सर फीटस में कितना होता, आपने बोला सर फीटस में होता 20 से 22 ग्राम होता है। अब हमारे पास डेटा आ गया कि फीमेल में कितना अप्रोक्स हीमोग्लोबिन है, ये फीमेल में कितना हीमोग्लोबिन है, मेल में कितना है, हिली रीजन वालों में कितना जो पहाड़ों पर रह रहे हैं, और फीटस में कितना हीमोग्लोबिन है, ठीक है सर। सर एक क्वेश्चन दिमाग में आ रहा है कि महिलाओं में कम है, पुरुषों में और ज्यादा आपने बोल दिया, पहाड़ी इलाके के लोगों में, पीपल ऑफ हिली रीजन, इनमें आपने और ज्यादा बोल दिया, आपने बोल दिया फीटस भ्रूण में और ज्यादा बोल दिया। सर ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ क्यों रही है? पुरुषों में ज्यादा है, महिलाओं में कम है। पहला क्वेश्चन सर यही बन जाता है। फिर आपने बोला पहाड़ी इलाके के लोगों में क्या होता है सर, हीमोग्लोबिन और ज्यादा है। फिर आपने बोला कि सर जो बच्चा गर्भाशय के अंदर है, जो फीटस है, उसमें तो सर आप और ज्यादा यहां पे बता रहे हो। ये क्या है, ये बढ़ क्यों रहा है, इसका रीजन क्या? कोई रीजन है कि बस इसको याद ऐसे लोग कर लेते हैं? नहीं, इसका एक सॉलिड रीजन है। जितनी भी जो बातें यहां पर दिखाई दे रही हैं मैं इसको एक लाइन में कंप्लीट करूंगा, एक लाइन क्या दो शब्द में यहां पे कंप्लीट करूंगा, और मेरी गारंटी है उसमें एक बार में आपको कहानी पूरी समझ में आएगी। ध्यान से देखना मैं क्या लिख रहा हूं। ये लो, ये निकला अपना विश्लेषण होके चीज निकल के आई सामने। ये ये काम की बात है, इसको याद रखना, बस हो गया काम खत्म। सर ये आपने क्या लिखा हुआ है? तो मैंने लिखा हुआ है क्या, haemoglobin is directly proportional to the one upon O two. Sir ये क्या है, इसको बोलते हैं, हिंदी वाले बोलते हैं व्युत्क्रमानुपाती, या तो डायरेक्टली बोल दो तो वन अपॉन करके बोल दो, या इनवर्सली बोल दो ओ टू बोल दो। ये कंसेप्ट निकल के आया हमारे सामने। क्या निकल के आया है कंसेप्ट? यहां पर यह कह रहा है कि ऑक्सीजन की मात्रा यदि कम होगी तो हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाएगी। देखो ना आप, यही तो बोल रहा है ये। अब ये मैथ है भाई, ये व्युत्क्रमानुपाती संबंध है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप आपको बता रहा हूं मैं कि ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा। मैथ आप सभी को पता है। तो एक कंसेप्ट क्या निकल के आया? सो कंसेप्ट, एक क्लियर कंसेप्ट निकल के ये आया कि जहां पर ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी हीमोग्लोबिन की मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है सर, इसको हमने नोट डाउन कर लिया, मगर सर बात फिर यहां रुकी है। मेल फीमेल तो बताओ सर, इसमें क्यों अंतर आ रहा है? दोनों तो एक ही जगह पे यहां पर रह रहे हैं, मेल में कम है, मेल फीमेल फीमेल में कम है और मेल में ज्यादा है। सर ऐसा क्यों हो रहा है? ध्यान से मेरी बात सुनना। बात करते हैं मेल की और फीमेल की, यदि हम कंपेयर की बात करें तो मेल में एक हार्मोन्स निकलता है, आप सभी ने हार्मोन्स पढ़े होंगे, ये कहलाता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहलाता है। सर ये हार्मोन क्या काम करता है? जो मेल का जो एग्रेशन जो होता है, जो हिंसक प्रवृत्ति जो होती है, उसी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की वजह से होती है। और यही हार्मोन क्या होता है, responsible for high metabolic rate as compare to female. यही वो हार्मोन होता है जो मेल में रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? बीएमआर इसका क्या होता है, ज्यादा होता है। किसके कंपैरिजन में? फीमेल के कंपैरिजन में।
सर बीएमआर क्या कहलाता है? हम तो कॉमर्स वाले, हमें यह भी नहीं पता है। बीएमआर का मतलब यह होता है, बहुत सामान्य भाषा में बोलूं कि शरीर के अंदर कुछ कोशिकाएं लगातार बन रही हैं, कुछ टूट रही हैं, दोनों को एक साथ मैं बोल सकता हूं बीएमआर, बेसल मेटाबॉलिक रेट। आ रही बात समझ में? तो मेल का मेटाबॉलिक रेट ज्यादा होता है एज कंपेयर टू फीमेल, इसलिए थोड़ा सा वेरिएशन आपको मेल फीमेल में दिखाई दे रहा है। सर अब हम ये समझ गए हिली रीजन में इनमें ज्यादा क्यों है। सर हमें पता है कि सर जैसे जैसे हम कहां पर जाते हैं, ऊंचाई पर जाते हैं, सर हमें ने ज्योग्राफी में सर हमने पढ़ा ऊंचाई पर जाते हैं तो ऑक्सीजन की मात्रा सर कम होती जाती है, सर हमें अच्छे से पता है। मैंने बोला बहुत बढ़िया। तो मैंने बोला ऑक्सीजन यदि कम होगी तो हीमोग्लोबिन क्या होगा आपका, बढ़ेगा। तो इसका मतलब कि सर यदि हम लेह लद्दाख में घूमने के लिए हम चले जाएं सर, तो इसका मतलब हमारा हीमोग्लोबिन तो बिना आयरन खाए बढ़ जाएगा। कई लोग ऐसा दिमाग लगा लेते हैं, चलो चलते हैं, कहां पर चलते हैं, लेह लद्दाख ऊपर की तरफ चलते हैं, पहाड़ों पे चलते हैं, चलें पहाड़ों पे चलो। कोई भी व्यक्ति पहाड़ों पे यदि गया होगा, सुनना मेरी बात, कोई भी व्यक्ति पहाड़ों पे यदि गया होगा, पहाड़ों पे यदि आप जाओगे तो हो सकता है आप मान लो तीन चार लोग ग्रुप बना के जा रहे, चलो घूमेंगे मस्ती करेंगे, हो सकता है रास्ते में एक या दो लोगों को आपको भर्ती करना पड़ेगा। सर ऐसा क्यों हो रहा है? आप देखना ध्यान से, हम कहां पर थे? हम थे भाई साहब, ये थे, हम मैदानों पर थे, ये हम मैदानों पर थे। यहां पर ऑक्सीजन क्या थी, बहुत प्रचुर मात्रा में थी ऑक्सीजन। ऑक्सीजन ज्यादा है तो हीमोग्लोबिन क्या है, हीमोग्लोबिन कम है, ऊपर वाले के हिसाब से कम है। चलो सर ऊपर चलते हैं, पहाड़ों की तरफ चलते हैं। तो मैंने कहा चलो भाई साहब पहाड़ों की तरफ चलते हैं। तो भाई साहब ये आ गई अपनी गाड़ी आ गई, अपन कहाँ जा जा रहे हैं? अब हम जा रहे हैं सर पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं। जैसे जैसे ऊंचाई पे जाओगे ऑक्सीजन क्या होगी, कम होगी, शरीर में बेचैनी होना शुरू हो जाएगी, नौसिया होना शुरू हो जाएगा। नौसिया मतलब कहलाता है जी मचलाना। और हो सकता है कि इन जो गाड़ी में तीन चार लोग जो जा रहे हैं, कहीं की नाक से ब्लीडिंग भी होने लगेगी, खून भी निकलने लगेगा। ये बोलेंगे यार सांस लेने में दिक्कत हो रही है भाई, घर चलो घर चलो, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। हो सकता है रास्ते में आपको किसी अस्पताल में उसको भर्ती करना पड़ जाए। सर ये ऐसा क्यों हुआ था? ऐसा इसलिए हुआ था कि मैदानों में ऑक्सीजन ज्यादा थी तो हीमोग्लोबिन कम था, हम चलना शुरू कर दिए हम ऊपर की धीरे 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 ऊपर, जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ यहां पर जाते हैं, ऊपर की तरफ जाने पर हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कम है, ऑक्सीजन कम है, उल्टा हीमोग्लोबिन शरीर में कम था। तो भाई साहब यहां पे एक तो ये भी माल भी कम है और ट्रक भी कम है, तो उसका जो परिवहन हुआ प्रभावित हुआ, तो चक्कर आना यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा, नाक से खून आना देखने को मिल जाएगा, बेहोशी तक की कंडीशन आपको देखने को यहां पर मिल जाएगी। ठीक है सर, तो हम फिर क्या करें? कुछ ना करें, आप यहां पर आप पहुंच जाइए, धीरे धीरे करके अस्पताल में रुकिएगा। चलो सर जैसे तैसे करके हम पहुंच गए हैं, ऊपर पहुंच गए हैं यहां पे। मैंने कहा बहुत बढ़िया।
ऊंचाई पे आप यहां पर पहुंच गए हैं सर, ऊंचाई पे हम यहां पर पहुंच गए, अब क्या करें सर? अब सुनो मेरी बात, मैंने बोला एक काम करते हैं यार, ये मौसम कितना बढ़िया है, पहाड़ों पे हम आ गए हैं, मैं सोच रहा हूं यहीं पर बस जाएं कि अपन छह आठ महीने रुक के चलते हैं जरा, पहाड़ों पे ही हम यहां पर रहते हैं, है ना, हम पहाड़ों पे ही यहां पर रहते हैं। वो देखो पंकज पहाड़ों की बातें करने लगा। आप लोग ठीक है सर, पहाड़ों पे यहां पर रहते हैं। अब ध्यान से मेरी बात सुनना, अब हम पहाड़ों पे छह महीने रुक गए, ऑक्सीजन क्या थी, कम थी, तो ब्रेन ने तुरंत ऑर्डर दिया, भाई साहब हीमोग्लोबिन ज्यादा बनाइएगा। क्यों बनाओ ज्यादा? इसलिए बनाओ ज्यादा क्योंकि हर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का यूज होना चाहिए और हर ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल क्या हो जाए, उपयोग होना चाहिए। तो ब्रेन ने ऑर्डर दिया, भाई साहब एक काम करो, हीमोग्लोबिन तेजी के साथ बढ़ाओ। मैंने कहा ठीक है भाई, हीमोग्लोबिन बढ़ रहा। अब देखना ध्यान से, छह महीने हम रुके, हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा। अच्छा सर बढ़ जाएगा, हाँ, मगर आयरन कंटेंट वाली डाइट आपको लेनी पड़ेगी, आपको हीमोग्लोबिन आपका बढ़ जाएगा। आपने कभी ऐसी मूवीज देखी है जहां पर पहाड़ी इलाके के लोगों को दिखाया हो? तो जब कभी भी डायरेक्टर पहाड़ी इलाके के लोगों को दिखाता है तो वो कैसा बताता है उनको, उनका एक कलर बताता है, एक कलर बताता है, फेयर कलर बताता है, गोरा रंग बताता है। क्यों? क्योंकि ऊंचाई पर जाने पर ठंड बढ़ेगी, और ऊंचाई पर जाने पर ठंड यदि यहां पर बढ़ेगी तो जाहिर सी बात, ठंड बढ़ने पर जो मेलानिन पिगमेंटेशन है वो कम होगा, जो मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो निकलता है वो कम निकलवाएगा, किसको? मेलानिन को कम निकलवाएगा। तो ऊंचाई पर जाने पर लोग थोड़े से गोरे से आपको दिखाई देंगे, पहला। तो यदि डायरेक्टर को हिली रीजन वाले लोगों को दिखाना है तो उनके जो चीक जो होते, गाल जो होते, रोजी चीक होते हैं। सर रोजी चीक, जी हां, गुलाबी गाल होते हैं उनके, वो नेचुरली ही होते हैं। सर क्यों हो रहा है नेचुरली गुलाबी? वो इसलिए हो रहा है भाई मेरे कि उनका एक तो कलर फेयर है, और फेयर कलर में तो गुलाबी रंग आराम से दिखाई देगा, और ऊपर से हीमोग्लोबिन की मात्रा क्या है, ये भी ज्यादा है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो जब कभी भी कोई पहाड़ी इलाकों की मूवी आप देखोगे तो उसमें डायरेक्टर बताएगा, किसी भी, किसी भी आदमी को बताएगा, देख तो गोरा दिखाई देगा वो, ऊपर से उसका रोज ही चीक होंगे, उसके गाल गुलाबी होंगे। नॉर्थ इंडिया वालों के गाल गुलाबी नहीं होते, वो तो पेंटिंग वगैरह कर लेते हैं चेहरे के ऊपर तो वो गुलाबी हो जाते हैं, है ना। तो बहुत फेयर कलर और गुलाबी चीक, मतलब गुलाबी गाल ऊपर वालों के आपको देखने को मिलेंगे। ऊपर वाले मतलब ऐसा नहीं कि सेकंड फ्लोर में, ऊपर वाले मतलब पहाड़ी इलाकों के लोगों में आपको ये देखने को यहां पर मिलेंगे। आ रही बात समझ में? उनमें हीमोग्लोबिन क्या है, ज्यादा है। चलो ठीक है सर, अब हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ गया है, हमारा सर हीमोग्लोबिन इतना हो गया अठारह से बीस। मैंने बोला बहुत बढ़िया, अब चलें क्या मैदानों पे? आपने बोला चलो सर चलते हैं। अब हमारी गाड़ी जहां से गई थी अब फिर लौट के आ रही हमारी गाड़ी। अब हम आ रहे हैं कहां पर सर? मैदानों पे आ रहे हैं। जैसे ही हम मैदानों पे हम यहां पर पहुंचे, वहां पे ऑक्सीजन सफिशिएंट थी।
यहां पर क्या थी ऑक्सीजन? सफिशिएंट ऑक्सीजन यहां पर थी। ये देखो ब्रेन ने बोला अरे भाई साहब यहां पर तो ऑक्सीजन फिर ज्यादा है, एक काम करो जो हीमोग्लोबिन आपने एक्स्ट्रा बनाया था उसको तोड़ो, जो हीमोग्लोबिन आपने एक्स्ट्रा बनाया था उसको क्या करो, उसको तोड़ो। सर क्यों तोड़े हीमोग्लोबिन को, बना रहने दो ना। नहीं, बॉडी ऐसा कोई भी काम नहीं करेगी जहां पे एक्स्ट्रा एनर्जी यहां पे लगे। अब ऊपर पहुंच गए, हीमोग्लोबिन ज्यादा बना, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन कम थी। आप नीचे उतर के आ गए, छह महीने यहां पे रुकेंगे, फिर नॉर्मल आपकी हो जाएगी हीमोग्लोबिन ज्यों का त्यों, जितना मैदानों पे सबका होता है। सर ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि ब्रेन ने बोला भाई साहब हीमोग्लोबिन इतना ज्यादा नहीं चाहिए, हीमोग्लोबिन को क्या करिएगा, ब्रेक डाउन करो, हीमोग्लोबिन को तोड़ो। सर हीमोग्लोबिन कैसे टूटेगा ये जरा बताओ, अभी बताता हूं उसका मैं रीजन। अभी एक पॉइंट अपना छूटा, हीमोग्लोबिन कैसे टूटेगा, ठीक है। अब यहां पे इसको मैं रोकता हूं, इसको अगली कहानी शुरू करता हूं, देखना फिर आगे अपना सब कुछ एक साथ मिलेगा। सर इसकी बात तो आप कर ही नहीं रहे हो, बेचारा बच्चा ये तो पैदा नहीं हुआ तो आपने तो उसको अधिकार ही नहीं दिए हैं कि भाई पूछने के। अरे मैंने कहा क्यों नहीं दिए मैंने अधिकार, इसकी बात करते हैं। आपने बोला सर फीटस, आपने बोला सर फीटस, तो आपने सर गर्भाशय के अंदर जो बच्चा जो इसको आपने बोला फीटस, मैंने बोला बहुत बढ़िया ये फीटस है। सर इसमें सबसे ज्यादा हीमोग्लोबिन है। अब मैं इसका एग्जाम्पल आपको देता हूं, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। कभी कभी आपने न्यू बॉर्न बेबी को आपने देखा होगा, नवजात को आपने देखा है, किसी ने देखा नवजात को? तो कभी अस्पताल में जब बच्चा पैदा होगा तो आप देखने जाओगे तो उसको आप बहुत गौर से देखना, मेरे ख्याल से आप एनालिसिस करते इतना तो करते ही होंगे, गौर से देखते ही होंगे। बच्चा देखना भले किसी किसी के रंग का हो, काला हो सफेद हो, उस समय रंग उसका दिखाई नहीं देगा, बच्चा बहुत लाल लाल सा दिखाई देता है। और धीरे उसका यदि आप हाथ ऐसा पकड़ते हो ऐसा लगता है खून यहीं से ना निकल जाए, इतना लाल होता है। किसी ने देखा होगा तो फील यहां पे किया होगा, किसी ने देखा है किसी नवजात को अस्पताल में जाकर, तो उसको देखना, उसको हाथ ऐसा पकड़ के हल्का सा प्रेस करके आप दबाना मत जोर से, ऐसा हल्का सा पकड़ो लाल लाल हो जाएगा और पूरा लाल लाल दिखाई देता है। सर ये लाल लाल क्यों है, ये लाल बच्चा क्यों पैदा हुआ है? हमारे चाचू का रंग तो गोरा है, ये लाल बच्चा क्यों पैदा? उसका रीजन सुनो तुम क्यों। बच्चा कहां से आया? बच्चा यूट्रस से। अब ध्यान से सुनना, यह है यूट्रस, यह है गर्भाशय। अब गर्भाशय यहां पर जो आपको ये दिखाई दे रहा है, बच्चा यहां से बाहर आया, तो मैंने बोला बच्चे को ऑक्सीजन कहां से मिली? तो आपने बोला सर जो मदर ने ऑक्सीजन ली है वो प्लेसेंटा के थ्रू ऑक्सीजन क्रॉस होके बच्चे को यहां पर मिली है। मदर ने जो ऑक्सीजन यहां पर ली है प्लेसेंटा के थ्रू जो ऑक्सीजन क्रॉस हो गई है वो बच्चे को मिली है। और बच्चा एक फ्लूइड में डूबा हुआ होता है, इसको बोलते हैं एमनियोटिक फ्लूइड।
सर हमें कुछ याद आ रहा है, एमनियोसेंटेसिस। जी हां, ये वही टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू मैं ये पता कर लेता हूं कि उस बच्चे में कोई डिफेक्ट तो नहीं है, कोई क्रोमोसोमल बीमारी तो नहीं है। सर कैसे सेक्स भी डिटरमाइन हो जाता है? जी हां, मगर उसके ऊपर टोटली बैन लगा हुआ है, टोटली प्रोहिबिशन है उसके ऊपर कि लिंग का परीक्षण नहीं कर सकते हो। वो एमनियोसेंटेसिस टेक्निक हमने इसलिए बनाई थी ताकि हम ये पता कर लें कि बच्चे में कोई क्रोमोसोमल डिसीज तो नहीं है, कोई गुणसूत्र संबंधी कोई बीमारियां तो नहीं है। आगे बात करूंगा मैं क्रोमोसोमल डिसीज के ऊपर चर्चा मैं आके करूंगा, जब हम पढ़ेंगे डाउन सिंड्रोम पढ़ेंगे, पटाउ सिंड्रोम पढ़ेंगे, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम पढ़ेंगे, फिनाइल कीटोन्यूरिया पढ़ेंगे, ढेर सारी बीमारियां हम पढ़ेंगे। हाँ सर, बात यहीं पे थी। बच्चा कहां से आया? बच्चा आया यूट्रस से आया। मैंने बोला यूट्रस में बताओ ऑक्सीजन कम है कि ज्यादा है? सर यहां तो ऑक्सीजन वैसे ही कम है, बच्चा सांस थोड़ी ले रहा है सर, वो तो मदर सांस ले रही है, तो अम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू ऑक्सीजन थोड़ी बहुत उसको मिल रही है। तो बच्चे ने क्या काम किया, बच्चे के ब्रेन ने बोला भाई साहब हीमोग्लोबिन बढ़ाओ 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 बढ़ाओ, हीमोग्लोबिन तेजी के साथ बढ़ गया। हीमोग्लोबिन जैसे बढ़ा, बच्चा आपने बोला अरे कहीं तो लाल लाल बच्चा हुआ है। जी हां, इसलिए लाल लाल हुआ है क्योंकि हीमोग्लोबिन की मात्रा समय क्या है, ज्यादा। और मान लो अब बच्चा पैदा हो गया मैदानों में, मैदानों में मतलब नॉर्थ इंडियन स्टेट में यहां पर बच्चा पैदा हो रहा है, तो सर बच्चा यदि मैदानों में पैदा होगा तो क्या हो जाएगा? मैंने कहा बच्चा यदि मैदानों में यहां पर पैदा हुआ तो मैदानों में क्या सर ऑक्सीजन की मात्रा क्या है, ज्यादा है। तो सर ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा तो क्या होगा? मैं बोलूंगा भाई साहब हीमोग्लोबिन कम होगा। तो सर उसका हीमोग्लोबिन तो बढ़ा हुआ था, इसका मतलब हीमोग्लोबिन टूटेगा। एक क्वेश्चन इसको छोड़ा, अब इसको पकड़ते हैं। यहां पे अपन ने बात की थी, हम ऊपर से नीचे उतर के आ रहे थे हीमोग्लोबिन बढ़ाकर, ऊपर से जब हम नीचे उतर के आ रहे थे हीमोग्लोबिन बढ़ा हुआ था, बच्चा गर्भाशय से बाहर आ गया, इसका भी हीमोग्लोबिन बढ़ा हुआ है, दोनों को एक साथ बाइंड कर दिया मैंने। सर हीमोग्लोबिन कैसे टूटेगा जरा, ये हीमोग्लोबिन टूटेगा कैसे? अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इस क्वेश्चन को उठा के फिर मैं यहां रख रहा हूं, पहले इसकी चर्चा कर लूं मैं छोटे बच्चे वाली, है ना। आ जाओ, अब ये छोटा बच्चा ही आ गया। सर मैं क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, आप मेरी बात ध्यान से सुनना। आपने कभी सुना, देखा, समझा होगा, समझा तो नहीं होगा, देखा जरूर होगा। आपने बोला कि सर मेरा भतीजा या मेरा भांजी, भांजा, एक्स वाई जेड जो भी हुआ, बच्चा, छोटा बच्चा पैदा हुआ, सर डॉक्टर ने बोला पैदा होने के तीन दिन के बाद इसे जॉइंडिस हो गया है। सर डॉक्टर ने बोला कि बच्चा पैदा हुआ तीन दिन बाद सर हम दिखाने उसको चेकअप के लिए ले गए, डॉक्टर साहब कह रहे सर इसको जॉइंडिस हो गया, इसको पीलिया हो गया बच्चे को। सर छोटा सा बच्चा, न सिर्फ पानी बतासे कहीं खाए हैं, न चाट समोसे इसने खाए हैं, इसको जॉइंडिस हो गया है सर। इसको जॉइंडिस कैसे हो गया सर? ये तो सा, साथ में ही रहा, इसने तो केवल ब्रेस्ट फीड ही किया है, इसने तो केवल सर स्तनपान ही किया है, ये तो कहीं घूमा भी नहीं, इसने टॉफी भी नहीं खाई है सर, ये तो आज ही पैदा हुआ था, ये दो दिन बाद बोल रहे हैं इसको पीलिया हो गया सर, ये कैसे इसको पीलिया हो गया है? किसी ने सुना है ऐसा? ऐसे कई बच्चे होते हैं जो पैदा होने के दो तीन दिन के बाद उनको पीलिया हो जाता है या एक दिन के बाद पीलिया हो जाता है, ऐसा किसी ने सुना है?
ऐसा किसी ने सुना है कि सर बच्चा पैदा हुआ दो तीन दिन के बाद पीलिया हो गया, ना इसने कहीं पानी बतासे खाए, ना समोसे चाट, ये कुछ भी उसने नहीं खाया, इसको पीलिया कैसे हो गया? सर हमने तो यही पढ़ा था कि पीलिया जो होता है वो गंदा पानी पीने से पीलिया होता है, इसको पीलिया कैसे हो गया? किसी ने सुना है? बहुत बढ़िया, सुना किसी ने या देखा तो होगा कम से कम कि भाई भतीजा भतीजी भांजा भांजी दो तीन दिन के बाद पीलिया हो गया, घर वालों के पसीने छूट गए, अरे भाई साहब ये क्या हो गया, बच्चे को पीलिया हो गया। डॉक्टर सही बोल रहा कि गलत तो नहीं बोला डॉक्टर? अरे बच्चे की आंखें पीली दिखाई दे रही हैं, डॉक्टर क्या बोलेगा, पीला ही हो रहा है ये, अब क्या हो गया? बच्चे की आंखें पीली दिखाई दे रही है, बच्चे को पी, सर क्या करें? सर डॉक्टर के पास ले जाओ। चलो अब इस बच्चे को पीलिया हो गया है और वहां हीमोग्लोबिन क्या हो रहा होगा, अब मैं इसको कंबाइन कर रहा हूं, जोड़ता हूं, ध्यान से मेरी बात एक एक करके सुनना। सर हीमोग्लोबिन अब टूट रहा है, अब इस बच्चे को जो पीलिया हुआ, पहले इसका मैं आंसर कर दूं, थोड़ा सा फिर आप बह जाओगे ज्यादा यहां पर। जो बच्चे को जो पीलिया हुआ इसको मेडिकल science में बोला जाता है, इसे कहा जाता है फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस कहा जाता है, फिजियोलॉजिकल पीलिया कहा जाता है। सर पीलिया क्यों हुआ है, मैं आपको पहले नॉन टेक्निकल बता दूं, फिर मैं टेक्निकल आपको समझाऊंगा, है ना। पहले मैं नॉन टेक्निकल आपको बता दूं, फिर मैं आपको टेक्निकल आपको बताता हूं। हम पहाड़ से नीचे आ रहे थे, पहाड़ से नीचे आ रहे थे, हीमोग्लोबिन कम होगा, हीमोग्लोबिन कम होगा, पहाड़ से नीचे आ रहे थे, हीमोग्लोबिन कम होगा, बच्चा गर्भाशय से बाहर आए, हीमोग्लोबिन क्या होगा, कम होगा। ठीक है सर, हीमोग्लोबिन कम होगा। इसका मतलब, मेरी बात ध्यान से सुनना, पहले मैं नॉन टेक्निकल बता दूं, फिर मैं टेक्निकल की तरफ चलूंगा। हीमोग्लोबिन जो ज्यादा बढ़ा हुआ था, हीमोग्लोबिन जब टूटता है तो पीले रंग के दो पिगमेंट बनते, पहले नॉन टेक्निकल और फिर टेक्निकल चलेगा। पीले रंग के दो पिगमेंट यहां पर बनते हैं। सर पीले रंग के दो पिगमेंट का मतलब क्या? पिगमेंट का मतलब होता है रंग या वर्णक। जब हीमोग्लोबिन का ब्रेकडाउन होगा तो पीले रंग के वर्णक रंग बनेंगे। सर ये पीला रंग कहां से निकलेगा? एक निकलेगा मल के माध्यम से, स्टूल के माध्यम से निकलेगा, इसीलिए मल का रंग होता है पीला। अरे सर ये तो बहुत अच्छी बात आपने बताई, हमें तो आज पता चला कि मल पीला क्यों होता है। दूसरा पीला रंग कहां से निकलेगा? दूसरा पीला रंग निकलेगा मूत्र से, यूरिन से निकलेगा। अच्छा सर, इसलिए मूत्र भी पीला होता है। जी हां, तो एक निकलेगा पीला रंग मल के माध्यम से, एक निकलेगा कहां से, मूत्र के माध्यम से। पहले नॉन टेक्निकल फिर टेक्निकल के ऊपर चर्चा करेंगे। तो सर हीमोग्लोबिन जब टूटेगा, हीमोग्लोबिन टूटने पर दो रंग बन रहे हैं, एक निकलेगा मल के माध्यम से, एक निकलेगा मूत्र के माध्यम से, इसीलिए मल और मूत्र येलोइश कलर के होते हैं।
ठीक है सर, मल और मूत्र येलो, इसका मतलब सर ये हो गया कि सर हीमोग्लोबिन जब टूटेगा तो पीले रंग का वर्णक बनेगा जो शरीर के लिए नुकसानदायक है, वो मल और मूत्र के माध्यम से बाहर निकलेगा। मैंने बोला बहुत बढ़िया। तो इसको निकालने का काम कौन करेगा? इसको निकालने का काम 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 करेगा लिवर। जी हाँ, अब लिवर जब काम यहां पे करता है, लिवर उसको तोड़ता है। कैसे तोड़ता अभी मैं समझाता हूं, फिर टेक्निकली बात करेंगे। जब लिवर उसको तोड़ेगा, जब लिवर के ऊपर लोड ज्यादा हो गया, जैसे उसके ऊपर क्या हुआ, लोड ज्यादा हुआ, तो लिवर ने बोला भाई साहब अब हमसे जो टूट रहा जितना टूट गया अब हम नहीं कर पा रहे हैं। तो पीले रंग के जो पिगमेंट जो होंगे वो ब्लड में क्या होते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे। इसे कहा जाता है फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस कहा जाता है। सर पीले रंग के पिगमेंट यहां पर बढ़ते जाएंगे तो सर सबसे पहले कहां पर दिखाई देगा, ये आंख का व्हाइट वाला पोर्शन, स्क्लेरा जिसको आप बोलते हो, व्हाइट पोर्शन सबसे पहले पीला रंग यहां से दिखाई देगा। फिर कहां से दिखाई देगा, फिर आपको दिखाई देगा लिबिडो। कभी अपने नाखून को बहुत गौर से आप देखिएगा तो एक राइजिंग सन, उगता हुआ सूरज सा आपको दिखाई देगा। इसको मेडिकल science में कहा जाता है लिबिडो। दूसरा पीला आपको यहां से दिखाई देगा। सर और कहां दिखाई देगा पीला रंग? यदि कलर फेयर है तो गाल के ऊपर, चीक के ऊपर उसको दिखाई देगा। यदि कलर फेयर नहीं है तो गाल के ऊपर कलर दिखाई नहीं देगा। बात आ रही है आपको समझ में? तो सर इसका मतलब यह हुआ कि शरीर में हीमोग्लोबिन के टूटने से पीला रंग बन रहा था। वो पीला रंग क्या हो रहा था, एक मल के माध्यम से और एक मूत्र के माध्यम से बाहर निकल रहा था। अब हुआ यहां पर ये, लिवर इसको निकालने का, तोड़ने का काम कर रहा था, लिवर के ऊपर लोड बढ़ गया, उसने बोला भाई साहब इतना काम अपन से नहीं होगा, तो पीला रंग जो था ब्लड में बढ़ता गया। इसको हमने बोल दिया फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस बोला है। सर ठीक है, ये बात तो हमें समझ में आई, फिजियोलॉजिकल जो। सर बच्चे को कहानी बताओ ना सर, बच्चे का क्या होगा। चलो बच्चे को कंप्लीट कर लेते हैं। अब बच्चे को डॉक्टर ने बोला, डॉक्टर ने बोला भाई साहब इसको भर्ती करना पड़ेगा। अरे सर भर्ती करें, इसको पीलिया हो चुका है। डॉक्टर क्या काम करेगा मैं आपको बताता हूं। डॉक्टर बोलेगा भाई साहब इसको जॉन्डिस हो चुका है, ये है फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस। आरबीसी की मात्रा या हीमोग्लोबिन की मात्रा ज्यादा थी यूट्रस में, अब बच्चा मैदानों में यहां पर पैदा हुआ है तो तोड़, तो, तोड़ने का काम लेबर कर रहा था, लेबर काम नहीं कर पाया तो ब्लड में पिगमेंटेशन हो गया, ब्लड में पिगमेंट बढ़ गया पीले रंग के, सो बच्चा हो गया आपका पीला। जैसे ही बच्चा पीला यहां पर हुआ, लोगों के हाथ पर फूल गए, बच्चा दो दिन का है और उसको पीलिया हो चुका, सर क्या करें? डॉक्टर तुरंत बोलेगा एक काम करेगा, इसको लगाई जाएगी एक ड्रिप लगाई जाएगी, वो एक सेकंड में एक बूंद चलेगी, वो ड्रिप, वो ड्रिप उसको लगा दी जाएगी। फिर क्या करेंगे सर, इसको रखा जाएगा। आपने कभी देखा हो, कभी बच्चों वाले वार्ड में आप जाओगे तो एक ब्लू कलर की लाइट होती है, देखा है, साढ़े चार सौ नैनोमीटर की, साढ़े चार सौ नैनोमीटर की जो लाइट जो होती है, इसके नीचे उसको रखा जाएगा। एक ऐसा बना होगा चैम्बर सा, उसके नीचे रख के ब्लू लाइट को ऑन कर दिया जाएगा। सर ये ब्लू लाइट क्या काम करती है?
ये ब्लू लाइट पेनिट्रेट होगी, उसके अंदर पहुंचेगी, ब्लू लाइट उसके अंदर पहुंचेगी, जो बिलीरुबिन ब्लू बर्डन पिगमेंट जो होगा, यूवी नहीं होता वो वो यूवी लाइट नहीं होती है, यूवी नुकसान कर जाएगी नरेश। साढ़े चार सौ नैनोमीटर की लाइट के नीचे जब उसको रखा जाता है तो उसके अंदर जो पिगमेंट बना हुआ है, बॉटल यहां से लगी है तो बच्चा सूसू करता जाएगा, वो पिगमेंट क्या होता जाएगा, वो लाइट के माध्यम से टूटता जाएगा, धीरे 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 करके वो क्या होगा, सूसू के माध्यम से पूरा का पूरा येलो इस कलर बाहर यहां पर हो जाएगा। डॉक्टर साहब बोलेंगे ठीक है भाई साहब, चौबीस घंटे हो गए, अब इसको एक दिन निगरानी में रखेंगे, उसके बाद अपने बच्चे को आप ले जा सकते हो। इसे कहा जाता है फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस कहा जाता है। आ रही मेरी बात समझ में? तो वो वो जो वेंटिलेटर अलग कहलाता है, वेंटिलेटर आकांक्षा वो अलग होता है। तो साढ़े चार सौ एक छोटा सा चैम्बर होता है, बच्चे को वहां रख दिया जाता है और साढ़े चार सौ नैनोमीटर की लाइट को वहां पर लगा दिया जाता है, उसको एक बॉटल लगी होती है, तो बढ़िया बच्चा वहीं पर पड़ा रहता है उसी लाइट में, और निगरानी में होता है, ऐसा नहीं होता, क्योंकि उसका हमें क्या काम करना है, जो बिलीरुबिन ब्लू बर्ड उसको तोड़ के क्या करना है, हमें बाहर यहां पर निकालना है, है ना। तो एक दिन के बाद मैक्सिमम एक दिन लगता है बच्चा ठीक हो जाता है। फिर सर साढ़े चार सौ नैनोमीटर की लाइट, फिर आपने सर ऐसा तो हमने सुना नहीं है कि हमारे पूर्वजों में पहले नहीं होता था क्या ये फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस? जी हाँ, ये पहले भी हुआ करता था, पुराने समय में भी ये फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस हुआ करता था। सर वहां तो भर्ती नहीं करते थे सर, ये कैसा आप बता रहे हो आप? वहां तो भर्ती नहीं करते थे पुराने जमाने में, पचास साल साठ साल पहले, ये आप कैसी बात यहां पे कर रहे हो? आप बोले उसको भर्ती करना पड़ेगा। हमारे दादाजी से हमने पूछा तो उन्होंने बोला ऐसा कुछ होता ही नहीं था। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जैसे जैसे मनुष्य क्या हुआ, बहुत ज्यादा बोलना चाहिए मटेरियलिस्टिक हुआ है, भौतिकवादी जैसे जैसे मनुष्य यहां पर हुआ है, तो बच्चों को खेलने के लिए पर्याप्त सूर्य का प्रकाश भी नहीं मिला। क्योंकि अब भाई अब जहां पर भी आप रह रहे हो, हो सकता है छोटा शहर हो, किसी बड़े शहर में आप जाइएगा तो बच्चे मल्टियों में रह रहे हैं, सूर्य का प्रकाश उन्हें बहुत मुश्किल से नसीब हो रहा है। तो पहले बच्चा जब पैदा होता था गांव में या रूरल एरियाज में यदि पैदा यहां पर हुआ था, होता है, तो बच्चा पैदा हुआ, ठीक है एक दिन का बच्चा है, तो घर वालों जब कभी भी बच्चा पैदा होता डॉक्टर बोलता है इसको गुनगुनी धूप दिखाना, गुनगुनी, हार्ड धूप नहीं बोलता, बहुत सॉफ्ट धूप बोलेगा, इसको दिखाना है। जब गांव में जब बच्चा पैदा हुआ तो क्या करेगा भाई, घर के बाद ठंड का समय था, हल्का सा वो आंगन में आ जाएगा। जैसे वो आंगन में आ जाएगा तो धूप उसको मिलेगी। भाई धूप में कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं, बैजानी, हपी नाला आपने पढ़े होंगे। तो भाई ब्लू रंग की वो वेवलेंथ साढ़े चार सौ नैनोमीटर उसको तो नेचुरली ही मिल रही है, नहीं मिली उसको नेचुरली, उसको तो भाई सब नेचुरली ही यहां पर मिल रही है। तो जब उसको नेचुरली साढ़े चार सौ नैनोमीटर की लाइट वहां पर मिल रही है तो बॉडी तो ऑटोमेटिक तोड़ रही है। सर ये तो मल्टियों की दिक्कत होगी, मल्टियों की भी दिक्कत यहां पर होगी। दूसरा, आपको यहां पर यह भी देखना चाहिए कि भाई जब चूंकि बंद जगह पे यहां पर, इसलिए अपन बच्चों को बोलते हैं कि थोड़ा सा हल्का सा धूप उसको दिखाना चाहिए, है ना। आपने पुराने समय में, आपने पुराने समय क्या, आपने अपने समय में ही देखा होगा, गांव में होती दादियां नानियां जो होती हैं, बच्चा छह महीने का और धूप में लटा के हल्की सी मालिश भी हो रही है, बच्चा बहुत छोटा हल्का सा उसको धूप दिखाने जरूर बाहर लाया जाता है, हल्का सा धूप क्यों, धूप में ही तो है साढ़े चार सौ नैनोमीटर, उसके ऊपर उसके मॉस्किटो नेट रख दिया, मच्छरदानी को रख दिया ताकि सीधी धूप उसको ना लगे और ज्यादा टेम्परेचर ना बढ़े उसका, हल्का सा धूप उसको दिखाया और उसको फिर अंदर ले आते हैं अपन, तो वो नेचुरली भी तो आपको मिल रहा है, वो नेचुरली को मैंने आर्टिफिशियली कर दिया है। मेरी बात आपको समझ में आ रही है, यहां तक बात क्लियर हो रही है? तो बच्चा ठीक हो जाता है, है ना, कोई दिक्कत नहीं होती। सर आप थोड़ा टेक्निकली बता दो हुआ क्या था। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, पहले हम देखने ये बनती कहां पर है, है ना। आरबीसी के अंदर मिलता है क्या हमें? आरबीसी के अंदर हमें मिलता है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन का सॉरी, और आरबीसी कैसी होती होती है ये बायकॉनकेव, ये देखो डिस्क के आकार की, ये इस तरीके की, ये देखिएगा ये इस तरीके की होती है क्या आरबीसी होती है, और आरबीसी के अंदर ही क्या होता है सर हीमोग्लोबिन। अब दो तीन बातें यहां पर देखना जो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत काम की हैं। देखो आप आरबीसी का शेप कैसा होता सर? आरबीसी का शेप होता बायकॉनकेव। केव का मतलब होता गुफा, एक गुफा इधर से बनी, एक गुफा इधर से बनी, ये आरबीसी का शेप है। सर आरबीसी बनती, अरे सर हमने तो पढ़ा आरबीसी कहां बनती, ये बनती सर रेड बोन मैरो में बनती सर, प्यार से हम इसे अस्थि मज्जा बोलते हैं, प्यार से हम इसे बोलते हैं सर अस्थि मज्जा कहा जाता है, ठीक है सर, अस्थि मज्जा में बनती है। सर जो फीटस होता है उसमें कौन बनाता है आरबीसी? उसमें बनाता है स्प्लीन भी बनाता है और लिवर भी बनाता है। फीटस गर्भाशय के अंदर है, क्योंकि बोन मेरो तो तब विकसित होगी जब हड्डियां कैसी हो जाएंगी, हड्डियां लंबी हो जाएंगी। ये देखो ध्यान से, ये देखेगा जब हड्डियां लंबी होगी तो यहां पर मिलेगा क्या, बोन मेरो, अस्थि मज्जा। अब बच्चा तो छोटा सा है सर, तो वहां पे स्प्लीन जो होगा वो क्या काम करेगा, वो करेगा आरबीसी को बनाने का काम यहां पर करता है। कुछ विटामिन की आवश्यकता होती है आरबीसी बनने के लिए, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया, विटामिन सी हो गया। सर ये भी हमने पढ़ा आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, चार महीने या 120 दिन होता है। तो मैंने बोला 120 दिन के बाद आरबीसी का क्या होता होगा, आपने बोला सर 120 दिन के बाद आरबीसी टूटेगी। अब आरबीसी किस तरीके से टूटेगी ध्यान से आप देखो, आप ढेर सारे क्वेश्चंस सारे के सारे यहीं से आपको समझ में आ जाएंगे। अभी तो मैंने सीधा बोल दिया था कि हीमोग्लोबिन टूटेगा, दो रंग बनेंगे, एक मल के माध्यम से एक मूत्र के माध्यम से बाहर होगा। अब किस तरीके से ये टूटेगा, अब उसको मैं कर रहा हूं एक्सप्लेन। अब देखो पूरा टेक्निकल टर्म, जहां जहां मैं स्टार लगा दूं वो क्वेश्चन पूछेगा है। Sir RBC, degradation of RBC, RBC का अपघटन या आरबीसी का टूटना, ठीक है सर। आरबीसी ये हो गई क्या, डेड आरबीसी हो गई, मृत आरबीसी। सर ये मृत आरबीसी कहां जाएगी? मैंने बोला भाई साहब ये जाएगी स्प्लीन में जाएगी। स्प्लीन को हिंदी वाले बोलते प्लीहा।
या कुछ लोग इसे बोलते हैं तिल्ली, हिंदी के उसके शब्द। सर स्प्लीन को क्या कहा जाता है? सर हमने पढ़ा है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया। स्प्लीन को बोलते हैं ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, आरबीसी का कब्रिस्तान। क्यों? क्योंकि आरबीसी की कब्र बन रही है कहां पर? स्प्लीन में। इस स्प्लीन को हम बोलते हैं ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, आरबीसी का कब्रिस्तान। सर यहां पे आपने एक नाम और लिखा है, जी हां, स्प्लीन को एक नाम और दिया है कई लोगों ने, उन्होंने बोला इसको हम बोलते हैं ब्लड बैंक बोला जाता है। क्यों? कटे फटे नोट कहां जाते हैं? सब बैंक में जाते हैं। तो आरबीसी मर चुकी है, कलेक्शन कहां पर होगा? स्प्लीन में होगा। इसलिए लोगों ने इसे क्या नाम दे दिया है? ब्लड बैंक की संज्ञा भी इसे यहां पर दी है। दो क्वेश्चन होगा कंप्लीट, ध्यान से देखते चलना आप। सर आरबीसी को तोड़ने का काम कौन करेगा? तो मैंने बोला आरबीसी को तोड़ने का काम करेगा ये हमारे प्यारे लिवर महोदय। लीवर कोई भी नहीं बोलेगा। एक बात और सिखा दूं मैं आपको, लीवर कहलाता है ये L E V E R, और ये अपना प्यारा सा ऑर्गन होता है, इसे कहा जाता है liver. This is liver, this is liver. Liver को हिंदी में कहा जाता उत्तोलक, जिसको हम पढ़ते हैं फिजिक्स में। बात समझ में आ रही है? और ये है हमारा प्यारा ऑर्गन लिवर। हिंदी वाली किताबें भी गलत लिखती हैं। वो क्या लिखती हैं? कुछ लोग बोलते हैं सर मेरा लीवर कमजोर हो गया। भाई साहब लीवर कमजोर नहीं हुआ है, लिवर कमजोर हुआ है। लीवर को बोला जाता है उत्तोलक कहा जाता है, और लिवर होता है ये यकृत जिसको आप बोलते हो। अंतर है दोनों में। हिंदी वाली किताबें गलत लिखती हैं, वो उसको कैसे लिखती हैं? लीवर ऐसा लिख देती हैं। भाई साहब इसका मतलब तो ये हुआ उत्तोलक, जो हम फिजिक्स में पढ़ते हैं। चलो सर कहानी आगे बढ़ाते हैं। तो आरबीसी के तोड़ने का काम कौन करेगा? ये करेगा भाई साहब हमारा कौन? ये करेगा लिवर महोदय, यहां पे तोड़ने का काम करेंगे। सर हमने पढ़ा है आरबीसी के अंदर ही तो हीमोग्लोबिन पाया जाता है, बिल्कुल आपने सही पढ़ा है। अब आरबीसी के अंदर क्या मिलेगा आपको? हीमोग्लोबिन। देखना ध्यान से सर, अब हीमोग्लोबिन की कहानी बताओ। मैंने बोला बहुत बढ़िया, बहुत शानदार कहानी इसकी। सर क्या होता है? मैंने बोला ये रहा हमारा प्यारा हीमोग्लोबिन। सर ये क्या होगा? सर ये टूटेगा। मैंने बोला किसमें टूटेगा? आपने बोला एक टूटेगा हीम। तो मैंने बोला हीम क्या होता है? आपने सर हमने पढ़ा है हीम होता है आयरन होता है, लोहे वाला भाग होता है। तो ये क्या हो जाता है? ये रीयूज कर लिया जाता है, पुनः उपयोग कर लिया जाता है। ओके सर, हीम का उपयोग कर लिया। सर ग्लोबिन क्या होता है? सो ग्लोबिन होता है प्रोटीन। अब हीमोग्लोबिन टूट रहा है, ध्यान से देखना, हमने अभी तक तो केवल बात यहां पे कर दी थी कि हीमोग्लोबिन टूटा, पीले रंग के दो पिगमेंट बने, एक स्टूल के माध्यम से एक यूरिन के माध्यम से बाहर हुआ। अब हम बात कर रहे हैं कैसे बाहर हुआ है, ध्यान से मेरी बात सुनना।
हमने बोला ग्लोबिन, सर ये है प्रोटीन, आपने बोला बहुत बढ़िया, ये टूटेगा, मैंने बोला टूटेगा। आपने बोला सर ये दो बाइल पिगमेंट में टूटेगा, मैंने बोला कौन कौन से टूटेगा? आपने बोला एक होगा बिलीरुबिन, देखो आप, एक होगा ब्लू बर्डन। सर क्या हमें ये याद करने हैं? याद हो जाए तो अच्छी बात है, ना याद हो जाए तो कोई भी दिक्कत नहीं है। जहां से क्वेश्चन बने होंगे मैं उसके ऊपर स्टार लगा दूंगा, उतना याद कर लोगे प्री में आपका काम हो जाएगा। मगर आपने पूछा कि कैसे टूटता है, तो मैं आपको एक्सप्लेन करके बता रहा हूं कैसे टूटता है। ये क्वेश्चन पूछ लिया है, ग्लोबिन क्या होता है ये क्वेश्चन पूछ लिया है, है ना। पिगमेंट के ऊपर क्वेश्चन कर लिया है, कौन कौन से, एक होता बिलुरुबिन, एक होता बिलीवर्डिन, ये होता पीले रंग का और ये होता है हरे रंग का। सर अब क्या होता है, अब यहां पर होता यह है कि देखो ये दो पिगमेंट इंटरचेंज होते हैं, आपस में परिवर्तित यहां पर होंगे। आगे कहां पर होंगे परिवर्तित, ये होंगे आंत में परिवर्तित होंगे, और आंत में जाकर <clears throat> ये बिलुरुबिन जो आपको दिखाई, ब्लू बर्डन ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है, बिलुरुबिन में कन्वर्ट यहां पर होगा, पीले रंग के पिगमेंट में कन्वर्ट यहां पर हो जाएगा। तो सर फिर क्या होगा, फिर होगा ये आगे चल के टूटेगा दो भागों में। सर कौन कौन से दो भागों में? पहला भाग कहलाएगा देखो स्टर्कोबिलिनोजिन, दिखाई दे रहा है नीचे लिखा स्टर्कोबिलिनोजिन, और दूसरा कहलाता है यूरोबिलिनोजिन। सर फिर क्या होगा, तो फिर यहां पर यह होगा कि जो स्टर्कोबिलिनोजिन जो होगा ये मल के माध्यम से बाहर निकलेगा, इसलिए इसको मैंने येलो कलर का बनाया है, पीले रंग का पिगमेंट है जो मल के माध्यम से बाहर निकलेगा। कौन सा? स्टर्कोबिलिनोजिन, जिसकी वजह से मल का रंग होता है पीला होता है। सर ये दूसरा पिगमेंट जो ये इसमें कन्वर्ट हुआ, ये फिर दो भाग में टूटा। सर ये क्या होगा? यूरोबिलिनोजन। मैंने बोला ये आगे और टूटेगा, तो आपने बोला सर किसमें टूटेगा, तो मैंने बोला ये आगे टूटेगा यूरोक्रोम में। यहां स्टार लगा रहा हूं, ये क्वेश्चन बन चुका है। यूरोक्रोम किसके माध्यम से बाहर होगा? ये मल के, सॉरी मूत्र के माध्यम से बाहर होगा। तो एक बार क्वेश्चन आ चुका है कि मूत्र का जो पीला रंग जो होता है ये किसकी मौजूदगी की वजह से होता है? तो मूत्र का जो पीला रंग जो होता है वो किसकी मौजूदगी की वजह से होता है? वो यूरोक्रोम की मौजूदगी की वजह से होता है। सर यूरोक्रोम कहां से आया? तो यूरोबिलिनोजन से यूरोक्रोम बना। सर ये कहां से आया? तो बिलीरू ब्लू बर्डन ये चेंज हो गया किसमें? बिलीरुबिन में। ये टूटा दो भागों में, पहला भाग कौन सा था? स्टर्कोबिलिनोजिन में, और दूसरा यूरोबिलिनोजन में। और स्टर्कोबिलिनोजिन कहां से निकला? मल के माध्यम से बाहर निकला, इसलिए मल का रंग होता है पीला, और यूरोक्रोम की वजह से मूत्र का रंग पीला। सर हम पूरा याद करें क्या? पूरा याद मत करो, इतना याद कर लेना कि ग्लोबिन होता है प्रोटीन, आपका काम हो जाएगा। दो पिगमेंट के नाम याद कर लेना है ना। मल का पीला कलर होता है इसकी वजह से इसका नाम याद करना पड़ेगा आपको, स्टर्कोबिलिनोजिन इसको याद कर लेना, और यूरोक्रोम की वजह से मूत्र का रंग पीला होता है। That's it, काम आपका हो जाएगा। कहानी समझ में आई? जल्दी से हाना कमेंट करो, कहानी समझ में आई?
कहानी समझ में आई? जल्दी से हाना करो, जल्दी से हाना करो, जल्दी से। कहानी समझ में आई? जल्दी से हाना करो, जल्दी से। आने वाले 20 मिनट और लूंगा मैं आपके, 20 मिनट में पूरा कवर यहां पे करा दूंगा। कहानी यहां तक समझ में आई? जितने मैंने क्वेश्चन के ऊपर स्टार लगाए उनको अच्छे से आपको देखना है, या आपको प्री एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलेंगे। 2024 का अपना होने वाला है। ओके, सभी को कहानी समझ में आई? ओके, अनुराग, नेहा, आकांक्षा, पंकज, स्वाति, सुनील, पूजा, संध्या, प्रिंस, पूजा रैकवार, नरेश साहू, ठीक है, ओके, अर्पित, अभिनव, लक्ष्मी, घनश्याम, तन्वी, हुसैन, श्रद्धा, आकाश, अर्पित, ठीक है, सभी को कहानी समझ में आई। अब सर ये हीमोग्लोबिन कहां पर पहली बार देखने को मिला होगा? हीमोग्लोबिन जो होता है ये पिगमेंट होता है, है ना। हीमोग्लोबिन क्या होता है? पिगमेंट होता है। लाल रंग का क्या होता है? ये वर्णक होता है। पहली बार हमें कहां पर देखने को मिला? पहली बार हमें फाइलम एनिलिडा में देखने को मिला। अरे सर जैसे बात थोड़ी बहुत समझ में आ ही रही थी, एक नया किरदार और टूट गया, एनिलिडा। सर ये क्या कहलाता है एनिलिडा? जब हम पढ़ेंगे हमारे मीन्स में है क्लासिफिकेशन, मैं पूरी क्लासेस आपको यहीं पर लूंगा, एक एक बात आपको वहां पे क्लियर करूंगा। तो जो एनिलिडा जो होता है होता फाइलम होता है, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंटेटा, कार्डेटा, हेमिकार्डेटा, एकाइनोडर्मा होते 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 एनिलिडा। सर इसमें कौन से एनिमल आते हैं? इसमें कौन से एनिमल आते हैं? तो इसमें आता अर्थवॉर्म आता है, इसमें केचुआ आता। अच्छा सर केचुआ, तो ध्यान से मेरी बात सुनना। तो पहली बार जो हीमोग्लोबिन देखने को मिला था वो कहां पर देखने को मिला था? संघ एनिलिडा के जीवों में, मतलब केचुए में पहली बार देखने को मिला हीमोग्लोबिन में। वहां से धीरे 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 हमारे पास आया, हम जैव विकास में होमोसेपियंस हम कहलाए हैं। तो सर यहां पर एक मजे की बात और सुनो, मैं आपको एक बात और बताता हूं। जो केचुआ जो होता है उसमें हीमोग्लोबिन ब्लड में घुला हुआ नहीं होता, हमारे तो ब्लड में घुला हुआ होता है। जो केचुआ जो होता है उसमें प्लाज्मा में घुला हुआ होता है। सर इतनी बातें क्यों कर रहे हैं आप? भाई साहब क्वेश्चन पूछा गया यहां से कि हीमोग्लोबिन कहां पर घुला हुआ होता है, संघ एनिलिडा के जीवों में या अर्थवॉर्म में? केचुए में प्लाज्मा में घुला हुआ होता है। इतनी बात याद रखना। अब मैं आगे बढ़ना चाहूंगा। सर आपने हीमोग्लोबिन के बारे में तो बढ़िया कहानी हो गई, कथा अपनी पूरी हो गई हीमोग्लोबिन के बारे में। सर अब आगे बात करें? हाँ जी बिल्कुल बात करेंगे। सर हम एनीमिया पढ़ रहे थे। हाँ भाई साहब बिल्कुल पढ़ रहे थे एनीमिया। सर एनीमिया के प्रकार बचे हुए, बिल्कुल अपन कंप्लीट करेंगे भाई एनीमिया के प्रकार। अब ध्यान से आप देखो, ध्यान से मेरी बात सुनना है ना। रोज क्लास तो मैं नहीं ले पाता हूं नरेश, चूंकि मैं अदर स्टेट में भी मेरी क्लास होती है, बिहार में भी होती है, यूपी में भी मीन्स पढ़ाता हूं, एमपी में भी पढ़ाता हूं, तो समय तो कम मिल पाता है, मगर मैं संडे का समय तो निकाल लेता हूं। मैं संडे का समय तो मैं स्पेशली आप लोगों के लिए निकाल लेता हूं। अगले संडे में फिर मिलूंगा आपको, जहां पे हम जेनेटिक्स को कवर करेंगे।
जो आनुवांशिकता, मजा आएगा आपको, मैं एक ढेर ढेर सारी आपको बातें आपको बताऊंगा, फिर आपको समझ में आएगा कि सर ऐसा भी जेनेटिक्स कुछ होता है, ऐसा भी जेनेटिक्स होता है। तो हम अगली संडे में हम जेनेटिक्स को हम कवर करेंगे। आज हम एनीमिया को हम कवर कर लें पूरा, है ना। अब मुझे 20-25 मिनट का और समय दो, कम से कम 20 मिनट का समय और दो, अपना ये पूरा अपन कवर करते हैं। सर एनीमिया के प्रकार बताओ ये क्या कहलाते हैं, कितने प्रकार का होता है। मैंने बोला एनीमिया के ये है प्रकार। सर पहला कहलाता है न्यूट्रिशनल एनीमिया। सर न्यूट्रिशनल मतलब पोषण की कमी से होने वाला एनीमिया। जी हां, जो कॉमन आपको देखने को मिलता है, जो कॉमन, यही 9:30 रखता हूं मैं नरेश, है ना, 9:30 ए एम ही रखता हूं मैं, है ना। तो भाई मैं क्या करता हूं, फिर क्लास करके मैं अपने दूसरे काम भी निपटा लेता हूं, है ना। चलो, तो पहला कहलाता है एनीमिया न्यूट्रिशनल एनीमिया। सर ये कैसा एनीमिया है? ये वही एनीमिया है जिसको आप बोलते हो कि सर आयरन की कमी से एनीमिया होता है। इसका मतलब क्या होता है, यदि आपके पोषण में कमी किसकी होती है, पोषण में यदि आयरन की कमी होती है तो पोषण में आयरन की कमी होने से एक डिसीज होती है, इसको कहा जाता है न्यूट्रिशनल एनीमिया। मतलब जो आप जो आप खाना खा रहे हैं उसमें यदि पोषण की कमी होती है तो वो कहलाता है क्या, न्यूट्रिशनल एनीमिया। हाँ जी, मैं अपना सिलेबस तो पूरा कंप्लीट करा दूंगा भाई, है ना सर आपसे। हाँ जी, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। हाँ ठीक है, हाँ जी, हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। पहले मैं इसको समझा दूं पहले, फिर मैं आपसे थोड़ी बात कर लूंगा जाते जाते। पहले मैं समझा दूं, जब तक बाकी लोगों को और बता दीजिए कि भाई क्लासेस में अब ये थोड़ा सा और आईएमपी वाला पोर्शन चालू होने वाला है, है ना। आज ही मैं पूरा कवर कराऊंगा, आयुष आयुष राठौर पूरा मैं कवर कराऊंगा, है ना। और जब तक बाकी लोगों को और बता दीजिएगा भाई क्लास का बिल्कुल पीक चल रहा है, यहां पे ध्यान दो। तो सर एनीमिया के प्रकार क्या होते हैं? सर एनीमिया कहलाता है deficiency of haemoglobin in the blood level, रक्त के स्तर पर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना इसे एनीमिया कहा जाता है। एनीमिया कितने प्रकार का होता है? सो पहला एनीमिया आपने बोला सर न्यूट्रिशनल एनीमिया, पोषण की कमी से होने वाला एनीमिया। पोषण का मतलब यह है कि आपने डाइट में आयरन की मात्रा कम ली थी, जिसकी वजह से हो गया क्या, न्यूट्रिशनल एनीमिया हो गया। ठीक है सर, हो गया। चलो ये किसकी कमी से होगा? आयरन की कमी से होगा। सर ये तो हमें नाम सुना सुना सा लग रहा है, बताओ भाई मेरे जरा, ये परनीसियस एनीमिया ये किसके लिए ये नाम लग रहा है सुना सुना, और किसके लिए नाम है ये सूना सूना? बताओ किसने ये नाम सुना हुआ है और किसके लिए ये नाम है सूना सूना, बताइएगा। परनीसियस एनीमिया कितने लोगों ने इसका, कितने लोगों को ये नाम सुना सुना लग रहा है और कितने लोगों को ये नाम सूना सूना लग रहा है? देवराज एप्लीकेशन के ऊपर क्लास लग रही है, कल भी क्लास लगी थी, लाइव क्लास लगी थी, देवराज जायसवाल, जरा एक बार जाकर देखो, जहां पर मैंने ह्यूमन स्केलेटन सिस्टम कंप्लीट कराया है।
पर्नीसियस एनीमिया, कितने लोगों को यह नाम लग रहा है सुना सुना, और कितने लोगों को नाम लग रहा है ये सुना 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 है। लक्ष्मी ने तो सुना है भाई। लो, कई लोग ऐसे हैं, कुछ लोग बोले सुना सुना लग रहा है, ये क्यों लग रहा है भाई, कैसे लग सकता है आपको? जिसको नाम सुना सुना लग रहा है तो बिल्कुल जाओ मम्मी के सामने और मुर्गा बन जाना, बोला सर ने बोला मुर्गा बनने के लिए, ये आपको कैसे लग सकता है नाम सुना सुना, मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं। आपको तो नाम सुना सुना लग ही नहीं, लगना ही नहीं चाहिए। क्यों लगना नहीं चाहिए भाई? ये वही है जो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होने वाला रोग है। याद आ रहा है पर्नीसियस एनीमिया, पर्नीसियस एनीमिया याद आया किसी को? Deficiency of vitamin B12 causes pernicious anemia. The chemical name of vitamin B12 is cyanocobalamin. Only vitamin which contains a cobalt metal. एकमात्र ऐसा विटामिन जिसमें क्या पाया जाता है, कोबाल्ट धातु पाई जाती है। देखो साइनो कोबाल एमाइन चिल्ला चिल्ला के अपना मीनिंग बता रहा है, चिल्ला चिल्ला के कि भाई साहब मेरे अंदर कोबाल्ट मेटल है, तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से ये होने वाला रोग है। किसी को याद आया? जैसे पर्नीसियस एनीमिया याद आया? तो दूसरा एनीमिया क्या कहलाता है? ये कहलाता pernicious anaemia which causes the deficiency of vitamin B twelve. Vitamin B twelve की कमी से होने वाला रोग है कौन सा? Pernicious anaemia. ठीक है सर, हो गया। और बताओ जरा, दो कंप्लीट करा दिया आपने, आगे बात करें इसके बारे में याद होना चाहिए इसका विटामिन बी ट्वेल्व का नेम और कौन सा मेटल, कोबाल्ट। सर अगला बताओ, ए प्लास्टिक एनीमिया, उसको छोड़ें, पहले हीमोलाइटिक एनीमिया देखते हैं, फिर ए प्लास्टिक हम देखेंगे। दो हो गए, इसको देखो पहले haemolytic anaemia. Sir haemolytic anaemia ये कैसे होता है? हीमोलाइटिक एनीमिया ये होता है यदि कभी आप लंबी बीमारी से आप गुजर रहे हैं, कभी लंबी बीमारी आपको यहां पर हो गई है, तो आरबीसी का क्या होता, ब्रेकडाउन होता है। आरबीसी क्या होती, टूटने लगती है। और जब आरबीसी यहां पर क्या होती है, टूटने यहां पर लगती है, तब हमें कंडीशन देखने को मिलती है कौन सी, हीमोलाइटिक एनीमिया हमें यहां पर देखने को मिलती है। बात को समझ में आ रही है? हीमोलाइटिक एनीमिया देखो आप, ये आपको दिखाई दे रहा, कब? जब लंबे समय की बीमारी के पश्चात, लंबी समय आपको बीमारी है तो बीमारी की वजह से आरबीसी टूट रही है, इसे बोला जाता है हीमोलाइटिक एनीमिया कहा जाता है। ये जेनेटिक भी हो सकता है और नॉन जेनेटिक भी हो सकता है। ये देखो क्या लिखा है, आरबीसी टूटेगी। आरबीसी कैसे टूटी? लंबा समय आप क्या रहे, बीमार रहे हैं, हाई टेम्परेचर की वजह से भी आरबीसी टूट जाती है, तो इसे बोला जाता है क्या, हीमोलाइटिक एनीमिया कहा जाता है। ठीक है सर, लॉन्ग डिसीज, लंबी जो बीमारी होगी।
बीमारी लंबी यदि चलेगी तो आरबीसी क्या होगी, टूटने लगती है, तो इसको कंडीशन को बोलते हैं आरबीसी टूटेगी, उसी के अंदर हीमोग्लोबिन है, उसी के अंदर आयरन है, सब उसी के अंदर तो है, इसे बोलते हैं हीमोलाइटिक एनीमिया। ठीक है सर। अगला सर ये क्या कहलाता है, ए प्लास्टिक एनीमिया। सर ये तो ऐसा लग रहा है प्लास्टिक सा बोल रहा हो आप। हाँ जी सुनो, ए प्लास्टिक एनीमिया क्या कहलाता है, ये होता रेडिएशन से। सर रेडिएशन को हिंदी में बोलते हैं विकिरण। हाँ जी विकिरण। जब आप लंबे समय तक एक्सपोज रहते हो कहां पर, रेडिएशन में, जैसे ये बोल रही है बीमारी, वो तो रॉयल डिसीज कहलाती है, हीमोफीलिया हिमांशी सिंह, वो तो रॉयल डिसीज कहलाती है हिमांशी सिंह, है ना, वो ये बीमारी नहीं है, वो हिमांशी वो बीमारी कौन सी है, उसको बोलते हैं रॉयल डिसीज कहा जाता है, शाही बीमारी, उसकी भी चर्चा करेंगे अपन कभी। सर ए प्लास्टिक एनीमिया क्या कहलाता है, जब कोई भी व्यक्ति लंबे समय तक एक्सपोजर में रहता रेडिएशन, सर रेडिएशन के एक्सपोजर में मान लो यहां पर न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा हुआ है, उसके आसपास की जो बस्ती वहां रेडिएशन रहेगा, तो रेडिएशन शरीर के अंदर पहुंचेगा तो हीमोग्लोबिन क्या होगा, आरबीसी टूटेगी सर। तो मैंने बोला यार कि हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी, उसके लोगों ने नाम क्या दे दिया, उसे नाम दे दिया ए प्लास्टिक एनीमिया कहा जाता है। या यहां पर जो लोग ज्यादा यूवी रेडिएशन में, जैसे मान लो बहुत ज्यादा धूप में ही रहेंगे, ज्यादा धूप में, क्योंकि अब धूप में भी रेडिएशन ज्यादा आते हैं, है ना, अपन धूप से अपना बचाव भी करते हैं क्योंकि उसमें भी तो यूवी है, नहीं उसमें यूवी। कभी आपने एक्सरे देखा, इसमें भी तो रेडिएशन होता है। जब एक्सरे कभी आपने कराया होगा तो एक्सरे कराने वाला एक पर्दा लगा के बाहर खड़ा हो जाता है, देखा आपने, सर ये क्यों खड़ा हो गया बाहर? भाई साहब वो अपने आप को भी तो बचाएगा रेडिएशन से। हाँ थोड़े समय के लिए रेडिएशन गया था कोई दिक्कत नहीं, मगर लंबे समय तक एक्सपोज रहोगे तो आरबीसी टूटेगी। इसे नाम दिया गया ए प्लास्टिक एनीमिया इसे कहा जाता है। ठीक है सर, ये भी कुछ को समझ में आ रहा है कि ए प्लास्टिक मतलब कुल मिला के आरबीसी टूट रही है। सर अगला बताओ ना, ये पहले सोचो कंप्लीट कर लें थैलेसीमिया को, है ना, फिर इसको हम बात करते हैं। सर ये क्या लिखा हुआ थैलेसीमिया, हमने सुना है सर नाम थैलेसीमिया, बस पता नहीं है होता क्या है थैलेसीमिया। अब मैं आपको बताऊं, थोड़ी डिटेल है कहानी, मैं आपको बहुत शॉर्ट करके आपको बताता हूं। हमने तो केवल ये बोल दिया सर हीमोग्लोबिन, केवल ये बोल दिया। जब हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर हम देखते हैं तो उसमें चेन होती है, alpha chain beta chain. Haemoglobin के स्ट्रक्चर में चेन पाई जाती है, मतलब हीमोग्लोबिन कैसे बना होगा। बहुत नॉन टेक्निकली मैं आपको बताऊं, मैंने बोला कि भाई बताओ जरा तुम्हारे अंदर हीमोग्लोबिन बन रहा है क्या? आपने बोला यस सर बन रहा है। मैंने बोला कहां बन रहा? आपने बोला बोन मैरो में बन रहा है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यदि खुदा ना खास्ता बोन मैरो में हीमोग्लोबिन ना बने तो, सर कैसी बात कर रहे हो, ना बने तो सर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी। This condition is known as thalassemia.
थैलेसीमिया जेनेटिक भी होता है, नॉन जेनेटिक भी आपको देखने को मिल जाएगा, किसी केमिकल या यूवी रेडिएशन की वजह से भी हो जाता है थैलेसीमिया। जो थैलेसीमिया से बच्चा या कोई भी ग्रसित रहेगा उसके अंदर नेचुरली प्राकृतिक तरीके से हीमोग्लोबिन नहीं बनता है। सर प्राकृतिक तरीके से हीमोग्लोबिन नहीं बनता है? जी हां सर, हमारे अंदर तो बन जाता बोन मैरो में, बहुत अच्छी बात है। जिसके अंदर प्राकृतिक तरीके से हीमोग्लोबिन नहीं बनेगा, इस कंडीशन को कहा जाता है थैलेसीमिया कहा जाता है। सर तो फिर इन बच्चों का क्या होता होगा? ये बच्चे टिके हुए रहते हैं किसके ऊपर? जो ब्लड डोनेट करते हैं। हम क्यों इतना प्रमोशन करते हैं कि भाई साहब ब्लड डो, डोनेट करो, रक्तदान महादान, क्योंकि ब्लड का कोई भी सप्लीमेंट नहीं है कि ब्लड की जगह और कुछ हम उपयोग कर लें। आप कभी इंदौर आइएगा, बहुत सारे संस्थान काम करते हैं जो थैलेसीमिया से ग्रसित बच्चों को वो रखे रहते हैं। एनजीओ ढेर सारे काम यहां पर करते हैं। सर ये क्या होते हैं एनजीओ? जो एनजीओ जो थैलेसीमिया वाले जो बच्चे जो होते हैं, अब भाई ये तो 100% बात तो ज्यादा समय तक वो बचेगा नहीं, क्योंकि इसको लगातार ब्लड की सप्लाई चाहिए होती है। तो किसी हेल्दी पर्सन का ब्लड उसको समय समय से दिया जाता, हफ्ते भर बाद, दो दिन बाद, चार, छोटे छोटे से बच्चे आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए हम इतना प्रमोट करते हैं कि भाई साहब रक्तदान तो करिएगा, क्योंकि रक्तदान महादान, क्योंकि आपके रक्तदान करने से वो छोटे छोटे बच्चे जो आपको दिखाई दे रहे हैं जो थैलेसीमिया से ग्रसित है, क्योंकि रक्त आप दान करोगे तब तक वो जिंदा है। सर कोई स्थायी उपाय नहीं है क्या इनका? स्थायी उपाय तो है, मगर काफी महंगा होता है। बोन मेरो ट्रांसप्लांट यहां पे करना पड़ता है। हाँ जी बहुत बढ़िया नेहा, एक आदमी फुर्सत से समझाऊंगा मैं हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर, अल्फा बीटा चेन के बारे में, कितने अमीनो एसिड होते हैं और क्या नहीं होता जिसकी वजह थैलेसीमिया होता। मतलब टेक्निकल में गया नहीं क्योंकि समय की अपनी सीमा है इसलिए, है ना। तो थैलेसीमिया क्या कहलाता है? तो बच्चे को लगातार ब्लड देना पड़ता है, हफ्ते भर बाद, फिर और बड़ा होगा, फिर हो सकता है दो दिन के बाद ब्लड देना पड़े। सर ब्लड ना दें तो भाई वो मर जाएगा, क्योंकि उसके अंदर प्राकृतिक तरीके से हीमोग्लोबिन नहीं बन रहा है। सर हीमोग्लोबिन को हम कहीं से हम डाल दें तो कैसे बनाओगे हीमोग्लोबिन? तो आरबीसी के अंदर बनता है, और आरबीसी कंपोनेंट होती है ब्लड का, तो ब्लड उसको लगातार दिया जाता है। इसलिए हम इतना प्रमोट करते हैं कि भाई क्या क्या होना चाहिए, ये आर क्या थैलेसीमिया वाले ग्रसित बच्चों को लगातार ब्लड की सप्लाई यहां पर मिलनी चाहिए, है ना। ठीक है, चलो आ रही बात आपको समझ में। तो ये होता है क्या, बच्चे में प्राकृतिक तरीके से आरबीसी या हीमोग्लोबिन का ना बनना, इसको हम बोलते हैं थैलेसीमिया। जो बच्चा ग्रसित होता है तो बहुत ही दिक्कत होती है पेरेंट्स को भी, क्योंकि बच्चा बड़ा होता है तो भावनाएं भी बच्चे के साथ जुड़ती हैं, वो पेरेंट्स को भी पता है, पेरेंट्स को भी पता कि भाई एक दिन बच्चा खत्म ही होगा, क्योंकि भाई ट्रांसप्लांट कराने में पैसा बहुत लगता, पचास साठ लाख रुपए लगेगा बोन मेरो ट्रांसप्लांट होने में, और क्या पता सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ, दूसरा ये भी रीजन यहां पे होता है। और बच्चा जो है आपका बच्चा बड़ा होता, भावनाएं माता पिता तो माता पिता होते हैं, बच्चा कैसे भी हो, आगे हम चर्चा करेंगे, बहुत सारी बीमारियों की बात करेंगे, ठीक है, करेंगे अपन बातें। सर कैसे ठीक हो सकता है? बोन मैरो ट्रांसप्लांट एकमात्र उपाय इसका रहता है, तभी बच्चा थैलेसीमिया से बच पाएगा, अदरवाइज तो एक समय वो तो खत्म ही होगा। तो प्राकृतिक तरीके से बन ही नहीं रहा हीमोग्लोबिन, क्या ही करोगे आप, है ना, कब तक ब्लड उसको देते रहेंगे। तो बहुत सारे एनजीओ उसमें काम करते हैं, है ना। मुझे भी एक सौभाग्य प्राप्त हुआ था, एक बच्चा था उसको थैलेसीमिया हुआ था, मैंने भी दो बार ब्लड डोनेट किया था, वो उसको नहीं गया होगा, किसी और को गया होगा, मगर मैंने उसके नाम से किया था ब्लड डोनेट, उसको तो मिल गया था क्योंकि मैच थोड़ी हुआ था, वो ब्लड बैंक में ये मेरा ब्लड दिया, दूसरों ने ले लिया था, है ना। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मेरे वजह से वो छह आठ महीने और बच्चा जीवित रह पाया था। पंद्रह सोलह साल की उम्र में वो बच्चा खत्म हो गया था, पंद्रह सोलह नहीं दस बारह साल की उम्र होगी उसकी, फिर वो बच्चा खत्म हो। दो हजार तेरह चौदह की मैं बात कर रहा हूँ, वो भी थैलेसीमिया से क्या था, ग्रसित था। तो जितना मेरे से बन पाया बन पाया उतना मैंने काम यहाँ पर किया था, ठीक है। ये होता थैलेसीमिया कहलाता है, ये देख लो आप, है ना। Sickle cell anemia, सर ये क्या कहलाता है? Sickle cell anaemia. सिकल का मतलब होता है हंसिया। अरे हंसिया सर ऐसा, हाँ जी, sickle cell anemia, हंसिया। सिकल का मतलब होता हंसिया। पबजी खेला किसी ने? पबजी खेला किसी ने? पबजी खेला है किसी ने? किसी ने पबजी गेम खेला है? किसी ने पबजी गेम खेला है? खेला किसी ने? उसमें कहा था सिकल, सिकल का मतलब होता हंसिया, है ना। तो हंसिया सर ये क्या बोला आपने? हंसिया चारा चारा वगैरह लोग काटते देखा होगा आपने। सिकल का मतलब ही होता हिंदी भाषा में हंसिया। Sir sickle cell anaemia, sir ये कैसा एनीमिया होता है? इसमें क्या होता है, जो आरबीसी का जो स्ट्रक्चर होता है हंसिए के आकार का हो जाता है। अरे सर कैसी बात कर रहे हो, हंसिए के आकार का। ये देखो दिखाई दे रही है आपको आरबीसी, ये ये देखा ऐसा, ये आरबीसी होती बायकॉनकेव होती कुछ इस तरीके की, ये देखो ये होती आरबीसी। सर आरबीसी हंसिए की आकार की हो गई है, ऐसा क्यों हो गया है? ऐसा क्यों हो गया भाई हंसिए की आकार की? Sickle cell anemia, हंसिए की आकार की आरबीसी क्यों हो गई? ये दरअसल एक प्रकार का एडॉप्टेशन कहलाता है, ये एक प्रकार का अनुकूलन यहां पर कहलाता है। स्क्रीनशॉट लेने के लिए साइड में हो जाइए। दुर्गा ये सारी चीजें हैं ना, मैं आपको सेंड कर दूंगा, आप पीडब्ल्यू के ऑफिशियल चैनल के ऊपर आपको मिल जाएंगी, या अंकित सर पीडब्ल्यू आप सर्च करोगे उसके ऊपर भी मैं इसको सेंड कर दूंगा, पूरा का पूरा पीडीएफ है ना। ये लिखा हुआ बहुत सारा इसमें लिखा हुआ, मैंने तो केवल आपको समझाया है। ये देखो ए प्लास्टिक एनीमिया सब कुछ लिखा हुआ है। स्क्रीनशॉट आप मत लो, ये मैं आपको पूरा जो कंटेंट है मैं आपको सेंड कर दूंगा। कहां पर? Ankit sir PW official Telegram channel आपको देखने को मिल जाएगा।
ये ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है अंकित सर पीडब्ल्यू, उस पर आप सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। क्लास खत्म होने के तुरंत बाद में आपको पूरा ये कंटेंट आपको सेंड कर दूंगा, तो उसका बिल्कुल भी आप तनाव ना लें। और MP Exams Wallah के ऊपर तो आपको ये मिल ही जाएगा थोड़ी देर के भीतर, है ना, चलेगा। तो सिकल सेल मतलब आरबीसी हंसिए की आकार की क्यों होगी? तो आरबीसी हंसिए की आकार की इसलिए हो गई, ये रोग देखने को मिला था sickle cell anemia. दरअसल जो अमेजन जो रेन फॉरेस्ट जो है, अमेजन जो वर्षा वन जो है, उनके किनारे के क्षेत्रों में पानी ज्यादा भराव रहता था, तो वहां पर होते थे क्या, मच्छर ज्यादा होते थे। अब मच्छर आपने पढ़ा है, मच्छर के अंदर एक प्रोटोजोआ होता है, इसको बोलते हो प्लाज्मोडियम, वो आरबीसी के ऊपर अटैक करता है। जो शिवरिंग लगती है ना, वो ठंड जो आपको लगती है मलेरिया में, वो क्यों लगी? आरबीसी का ब्रेक डाउन हुआ है, आरबीसी टूटी है, उसकी वजह से आपको ठंड लगती है। ये फिजिकल ठंड नहीं लगती कि आप कंबल ओढ़ दो तो मिट जाएगी, नहीं, अंदर से आरबीसी टूट रही है क्योंकि प्रोटोजोआ आरबीसी के अंदर जा रहा है। तो ये बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर ये एक प्रकार का डिफेंसिव मैकेनिज्म होता है। तो वहां के लोगों में हमने देखा उनकी आरबीसी का शेप कैसा हो गया, वहां के लोगों की आरबीसी का शेप हो गया सिकल सेल, ऐसा हो गया हंसिए के आकार का। तो हमने बोला यार ये ऐसा क्यों हो गया? तो फिर बाद में समझ में आया कि जो प्रोटोजोआ जो था, कौन सा प्रोटोजोआ? प्लाज्मोडियम। ये प्लाज्मोडियम क्या कर रहा था, आरबीसी के अंदर अंदर जा रहा था, क्योंकि आरबीसी का स्ट्रक्चर कैसा होता, ये होता बायकॉनकेव, ठीक है। अब आरबीसी ने अपना स्ट्रक्चर कैसा कर लिया, ऐसा कर लिया, हंसिए के आकार का छोटा कर लिया, ताकि ये प्लाज्मोडियम इसके अंदर प्रवेश ना कर पाए। तो हमने देखा ये बॉडी का एक प्रकार का डिफेंसिव मैकेनिज्म है, ये एक प्रकार की प्रतिरक्षी क्रिया है। मगर इसमें हुआ ये कि आकार कम होने से हीमोग्लोबिन कम हो गया भाई, तो हमने रोग का नाम दे दिया sickle cell anemia. बात समझ में आ रही, sickle cell anemia ऐसा क्यों हो रहा है? और कभी चर्चा करेंगे हम, डिटेल में हम बात करेंगे, तो फिर मैं आपको सारी और कहानी बताऊंगा, काफी डिटेल है ये sickle cell anemia. तो मैंने आपको एक समरी आपको बता दी ताकि आपको कम से कम पता तो रहे कि सिकल हो क्यों गई है। ये बॉडी का डिफेंसिव मैकेनिज्म यहां पर होता है। हाँ तनी प्रॉब्लम तो नहीं होती, मगर वो सक्सेस रेट थोड़ा कम होता है। बिल्कुल लग रही देवराज जायसवाल क्लासेस बिल्कुल लग रही है सक्षम बैच में, कल भी लगी थी लाइव क्लास, कल भी और मंडे को भी लगेगी। तो ये कहलाता है क्या, इसे कहा जाता है sickle cell anemia कहा जाता है। ठीक है सर, ये आपने बता दिया sickle cell anemia क्या होता है। और कहानी बताएंगे क्या इसके बारे में, और कहानी मैं आपको बता देता हूं थोड़ी और कहानी। तो इस sickle cell anemia के उन्मूलन के लिए हमने एक प्रोग्राम यहां पे चलाया, इसको भी आप देख लीजिएगा क्योंकि आपके मींस में प्री में लिखा हुआ है एक प्रोग्राम है ना, चलेगा। तो हमने बोला राष्ट्रीय sickle cell anemia उन्मूलन मिशन, इसके तहत हमने यहां पर क्या बोला है कि भाई एक करोड़ से अधिक लोगों की यहां पे जांच की गई है। तो ये एक बड़ा प्रोग्राम यहां पे चल रहा है इस एनीमिया को खत्म करने के लिए, है ना। तो पहली बार तो देखा गया था अमेजन रेन फॉरेस्ट के वर्षा वनों के आसपास के लोगों में यहां पर देखने को मिला था ये sickle cell anemia. उसके बाद तो फिर कई जगह आपको देखने को मिला सिकल सेल की आरबीसी का जो शेप जो हो रहा था वो ऐसा क्यों हो रहा है। इसमें काम क्या है, मध्य प्रदेश में देखो कहां से शुरुआत हुआ, 2023 से इसकी शुरुआत की गई, वो भी कहां से, देखो शहडोल जिले से प्रधानमंत्री जी के तत्वाधान में इसकी शुरुआत की गई। तो अब मान के चलेगा जो पेपर होगा ना प्री का, उसमें लिखा है कि sickle cell anemia से जुड़े हुए कार्यक्रम, तो ये रहा भाई साहब आपका कार्यक्रम, पूछ लेगा बताइए जरा कहां शुरुआत की गई थी, तो 1 जुलाई 2023 को शुरुआत की गई थी, वो भी कहां से, शहडोल जिले से। ये रहा फोटो भाई साहब, ये बैठे हैं अपने मामा बैठे हुए हैं और ये बैठे हुए हैं अपने कौन, मोदी जी यहां पर बैठे हुए हैं। तो इस कार्यक्रम की देख सकते हो आप शुरुआत। आ रही मेरी बात समझ में? तो इस डेटा को आपको याद रखना है, है ना। और मैं आपको जानकारी बता देता हूं और क्या इसमें या, याद रखनी है आपको। हाँ, तो यह कार्यक्रम सभी जनजातीय केंद्रों में यहां पे शामिल इसमें किया गया था काम। इस कार्यक्रम के तहत कौन कौन राज्य, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, शहडोल, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, असम, बिहार, उत्तराखंड, यहां पर क्या है बहुत ज्यादा व्याप्त है। तो यहां पे फोकस किया गया भाई 17 राज्यों में दो सौ अड़सठ जिलों को फोकस यहां पर किया गया कि यहां पे sickle cell anemia के पेशेंट ज्यादा हैं। हाँ जी, अब कब तक खत्म करने का टारगेट है, मेरे ख्याल टारगेट होगा तो मैं इसमें आपको बता दूंगा, इसमें तो फिलहाल नहीं लिखा हुआ कब तक, वो मुझे कंफर्म करना पड़ेगा, है ना। पंकज पांडे, ये कब तक है। ए प्लास्टिक एनीमिया क्या होता है शीतल, जब कभी भी क्या होता है हम रेडिएशन के संपर्क में आते हैं, रेडिएशन समझ रहे हो आप, मतलब यूवी रेस के या एक्सरे के संपर्क में आते हैं, तो आरबीसी क्या होती, टूटने लगती है। ये देखो लिखा हुआ है मैंने रेडिएशन, जब आरबीसी टूटती है तब क्या होता है यहां पर, इसको कहा जाता है ए प्लास्टिक एनीमिया कहा जाता है। तो डिटेल में एनीमिया के ऊपर सारी जानकारी मैंने यहां पर दी है, और यह चूंकि मेरा काम समझाने का था तो मैंने आपको सारी बातें आपको समझा दी, चाहे लक्षण की आप बात करें, चाहे अलग अलग प्रकार के होने वाले एनीमिया की बात करें, फोटो के साथ साथ मैंने आपको यहां पर बताया था, है ना। फोटो के साथ यहां पर सारी बातें यहां पर मैंने इसके ऊपर भी काफी डिस्कशन डिस्कशन बोलो रिसर्च यहां पर किया, तो उसके बाद में सारी बातें यहां पर तैयार की थी। देखो आप सभी कुछ आपको देखने को इसी में मिल जाएगा। तो ये जो पीडीएफ है मैं आपको सेंड कर हो जाएगी आपको आ, अपना जो ऑफिशियल चैनल है अंकित सर पीडब्ल्यू, इस पर भी आपको हो जाएगी। देखो इस चैनल के ऊपर भी ऑफिशियल पीडब्ल्यू का चैनल है ये, और दूसरा MP exams Wallah, उस पर भी इसको मैं सेंड यहां पर कर दूंगा, ठीक है। तो दोनों जगह आपको ये पीडीएफ क्या हो जाएगी, यहां पर आसानी से उपलब्ध हो जाएगी, ठीक है। थोड़ी सी बात मैं और कर लूं, है ना, और फिर मैं क्लास समाप्ति की घोषणा यहां पर करूंगा। तो आज जो हमने चर्चा यहां पर की, बेसिक हमने जानकारी ली, हमने एनीमिया की, हमने हीमोग्लोबिन के, हमने टाइप हमने देख लिए, हमने इसके फंक्शन देख लिए, है ना।
क्लास आपको कैसी लगी आप ऑफलाइन कमेंट करके भी आप बताइएगा, है ना, और क्या आप देखना चाहते वो भी आप बताइएगा। आप सजेशन भी आप दे सकते हो कि और क्या आप देखना चाहते हो, क्योंकि मैं संडे को ही मैं क्लास यहां पर ले पाता हूं, बाकी समय काफी शेड्यूल बहुत बिजी यहां पर होता है। तो जैसे ऑफलाइन कमेंट हो ना तो उसमें आप जरूर आप बताइएगा कि कौन सी क्लास आप और देखना चाहते हो और क्लास कैसी लगी, ये भी बिल्कुल आप यहां पर बताइएगा, है ना। हाँ जी देवराज सो होगी अच्छे से आप देखो, है ना, है ना। क्लास आपको कैसी लगी ये भी आप बताइएगा, क्योंकि वो क्या होता है, वो एप्रिसिएशन मिलता है उसको, किसी को, टीचर को। भाई आप यहां पे सामने आप बैठे हो तो आप बोलते सर अच्छी लगी क्लास, है ना। तो कौन कौन सी क्लास आपको चाहिए वो भी आप बता सकते हो, कहां पर वो आप बता सकते हो। अपने जो कमेंट बॉक्स होगा ना उस पर आप कमेंट कर दीजिएगा, सर थोड़ा सा इसके ऊपर चर्चा कर लीजिएगा कभी एक दिन, है ना। अब आप सुनो, अगला जो संडे होने वाला है, देखिएगा अगला संडे जो होने वाला है, मैं अभी से डिक्लेयर कर देता हूं, नाइन थर्टी ए एम में पूरी की पूरी चर्चा मैं करूंगा जेनेटिक्स के बारे में, आनुवांशिक, genetic disease, genetic disease, आनुवांशिक रोगों की चर्चा होने वाली है नेक्स्ट संडे, ये देख लो आप। तो अगले संडे फिर हम साढ़े नौ बजे क्लास हम यहां पर लेंगे। हाँ जी, मेरे हिसाब से अर्पित पूरी हो गई है और डिटेल में जो डेटा है ना, मैं तो पूरा का पूरा मैं लिख के यहां पर दे दिया है, है ना। और बीच में कभी एमसीक्यू कराऊंगा ना तो आ, मैं एमसीक्यू के माध्यम से भी सब कुछ वहां पर कवर करा दूंगा, है ना। हाँ जी, मैं तो अपना पूरा काम करा दूंगा। और आने वाले समय में एक क्लास आपको और रिकॉर्डिंग के माध्यम से आपको दूंगा, वो क्लास भी आप देखेगा, हो सकता है इस वीक में आपको दे दूं। तो एक अपने पोर्शन जोड़ा है ना, मतलब है तो पुराना पोर्शन, पोषण है, स्वास्थ्य है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन वाला पोर्शन है, तो करीब एक छह सात घंटे के एक रिकॉर्डिंग बहुत शानदार मैं आपको दूंगा इसी चैनल के ऊपर, मतलब MP exams Wallah के ऊपर ही मैं आपको यहां पर दूंगा। इसी चैनल के ऊपर एक रिकॉर्डिंग भी मैं आपको यहां पर दूंगा, उसको भी आप देखिए, आपको मजा जाएगा आप देखकर, तो आपको समझ में आएगा अच्छा प्रोटीन ऐसा होता है, कार्ब ऐसा होता है। अभी तक आपने ऐसा पढ़ा नहीं होगा। करीब सात आठ घंटे की एक मैं रिकॉर्डिंग आपको इसी चैनल के ऊपर उपलब्ध कराऊंगा, है ना, उसको भी आप देखिएगा। और एक रिकॉर्डिंग यहां पर पड़ी हुई है मेरी स्पेस टेक की, आप रिकॉर्डिंग वाले पोस्ट उसमें जाना, आप वीडियोस में जाना, तो वहां पे आप देखना स्पेस टेक्नोलॉजी जो जुड़ा हुआ है ना अपना, पहले भी जुड़ा हुआ था, इसको भी मैंने एक डिटेल में बताया, एक एक चीज उसमें समझाई, चार एक घंटे की क्लास होगी, इसको भी आप देखिएगा, बहुत बहुत आपकी काम की रहेगी प्री पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। हाँ जी, तो किसी का भी कोई भी क्वेश्चन हो तो मैंने आपको बता दिया, पीडब्ल्यू की ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे आप आ जाइएगा, अंकित सर पीडब्ल्यू, उस पर आप जुड़ जाइएगा, इसको मैं वहां पर सेंड कर दूंगा। और अपना जो टेलीग्राम पे MP exams Wallah उसके ऊपर भी आपको मिल जाएगी। और कोई भी आपका क्वेश्चन है बिल्कुल आप पूछ सकते हो, टेलीग्राम के ऊपर भी पूछ सकते हो, और यहाँ कमेंट में भी आप बता सकते हो कि सर और क्या आप पढ़ना चाह रहे हैं आप, है ना, तो वो आप मैं देखकर वहां पे आपके लिए वो क्लास लेकर आऊंगा, ठीक है। तो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हम मुलाकात करेंगे। सनलाइट में ज्यादा कम होने से भी प्लास्टिक एनीमिया हो सकता है, वो ज्यादा अपन बात करते हैं हायर एल्टीट्यूड के ऊपर बात करते हैं, उच्च अक्षांशों में हो सकता है, है ना, मगर उसके होने के रीजन कम होते हैं, अक्षत प्रताप।
उसके होने के दिन थोड़े से कम होते हैं, क्योंकि मेलिन तो निकल जाता है, मेलिन क्या काम करता है, उसको पेनिट्रेट होने से रोक देता है, है ना। हाँ जी, सक्षम वालों को तो बिल्कुल मिलेगा भाई, आक्रोश वाले बैच में मिले, बिल्कुल मिलेगा। मेरी क्लास वहां पे तेईस फरवरी से है, है ना, महावीर राजपूत, ठीक है, चलेगा। तो हम मुलाकात करेंगे अब अगले संडे। मैंने आपको बता दिया टेलीग्राम आईडी अंकित सर पीडब्ल्यू, वहां पे आपको मिल जाएगा, MP exams Wallah वहां पे भी आपको मिल जाएगा। अगले संडे हम चर्चा करेंगे आनुवांशिक बीमारियों के ऊपर चर्चा करेंगे। इस वीक में मैं आपको एक शानदार रिकॉर्डिंग आपको पहुंचाऊंगा सात से आठ घंटे की। उस रिकॉर्डिंग को आप देखेंगे तो आपको और चीजें मैं आपको कंप्लीट वहां पे कराऊंगा, है ना, चलेगा। तो सभी लोगों से मुलाकात होगी कब? मुलाकात होगी अगले संडे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, और सक्षम वाले बच्चों से मुलाकात होगी कल सुबह नौ बजे, ठीक है।